हम लोग बात कर रहे हैं मध्य प्रदेश करंट अफेयर्स की, और अगर आप लोग मध्य प्रदेश के किसी भी गवर्नमेंट एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं, जैसे आपका MPPSC हो गया, या व्यापम में आप देखते हैं तमाम एग्जाम होते रहते हैं, शिक्षक भर्तियां होती रहती हैं वर्ग 1 2 3 के लिए, MP Police के लिए कांस्टेबल के लिए होता रहता है, दरोगा एसआई Sub Inspector के लिए होता रहता है, पटवारी के लिए होता रहता है, जेल प्रहरी के लिए होता रहता है, बहुत सारे एग्जाम होते हैं। और इन सब के पुराने क्वेश्चंस पेपर उठा के देखिए आप लोग, इनमें आपको करंट अफेयर्स से क्वेश्चंस देखने को मिलेंगे और अच्छी खासी संख्या में आते हैं। और करंट अफेयर्स कहने का मतलब होता है कि देखिए मध्य प्रदेश में वर्तमान में जो घटनाएं घटती रहती हैं उनसे आने वाले समय में क्वेश्चंस पूछे जाते हैं आपके एग्जाम में, ठीक है, तो उन्हीं की बात हो रही है। और अभी तक आप लोगों देखेंगे कि जनवरी से लेकर अगस्त 2022 की जितनी भी घटनाएं घटी हैं, एक एक महीने को हम लोगों ने कवर किया हुआ है। आज की इस क्लास में हमें सितंबर 2022 में जो मध्य प्रदेश में घटनाएं घटी थी उनके बारे में एक ओवरव्यू लेना है और आपकी परीक्षाओं के लिए कौन-कौन से महत्वपूर्ण पॉइंट हो सकते हैं उन्हें भी हम लोग देखेंगे, ठीक है। एक बार आप लोग मध्य प्रदेश को देख लीजिए, आप लोग मध्य प्रदेश के map को देख ही रहे हैं और इसे आप लोग हृदय प्रदेश कहते हैं क्योंकि मध्य भारत की बिल्कुल बीच में देखने को मिलता है और इसे आप लोग मध्य प्रदेश कहते हैं। और मध्य प्रदेश और हृदय प्रदेश किसने नाम दिया था? पंडित जवाहरलाल नेहरू ने, देश के पहले प्रधानमंत्री साहब ने। और आप देखेंगे 1 नवंबर 1956 में इसे राज्य बनाया गया था और 1 नवंबर को आप लोग क्या मध्य प्रदेश दिवस मनाते हैं। इसकी सीमा उत्तर प्रदेश, राजस्थान, गुजरात, महाराष्ट्र और छत्तीसगढ़ से लगती है। और 1 नवंबर सन 2000 में मध्य प्रदेश से अलग करके छत्तीसगढ़ राज्य बना था। यहाँ आप देखें विधानसभा में 230 सीटें हैं, राज्यसभा में 11 सीटें हैं, लोकसभा में 29 सीटें हैं। क्षेत्रफल में दूसरे नंबर पर है आपका मध्य प्रदेश, पहले पर राजस्थान, दूसरे पर मध्य प्रदेश। यहाँ का क्षेत्रफल है 3,08,252 वर्ग किलोमीटर। कहीं कहीं आपको 245 लास्ट में देखने को मिलता है, तो ये आप लोग याद रखिएगा। चलिए अब हम लोग पहली घटना को देखते हैं। हाल ही में साइबर अपराध की क्रिप्टो करेंसी संबंधी धोखाधड़ी की बेहतर और पुख्ता इन्वेस्टिगेशन के लिए भोपाल साइबर पुलिस को देश में दूसरा स्थान प्रदान किया गया है। कौन सा? दूसरा स्थान। राष्ट्रीय अपराध अभिलेख ब्यूरो नई दिल्ली में गत दिवस किए गए प्रेजेंटेशन में साइबर क्राइम भोपाल की इन्वेस्टिगेशन संबंधी केस स्टडी को सर्वश्रेष्ठ 10 केस स्टडी में चुना गया है। और साइबर पुलिस ने अपने प्रेजेंटेशन में दिखाया कि इन्वेस्टिगेशन के दौरान किस प्रकार से जापान के क्लाइंट के लिए इंदौर के पीयूष सिंह की कंपनी ने मुख्यतः तीन प्रोडक्ट्स बनाए हैं। इन प्रोडक्ट्स का उपयोग कर कोई भी उपयोगकर्ता अपनी डिजिटल वॉलेट अकाउंट बना सकता है और इस डिजिटल वॉलेट में वह क्रिप्टो संपत्ति स्टोर कर सकता है, उन्हें निवेश कर सकता है और क्रिप्टो एसेट्स को ट्रांसफर भी कर सकता है और उपयोगकर्ता को रिवॉर्ड और बोनस भी मिलता है जो हर दिन कंपनी के डिजिटल अकाउंट में क्रेडिट होता है। और इन्वेस्टिगेशन में पाया गया कि, कि जापानी मूल की केसी कुबी को, जो कि पीयूष सिंह की कंपनी में ही पूर्व से कार्य करता था, गोपनीय जानकारियों का गलत उपयोग कर पीयूष सिंह के जापानी क्लाइंट के प्रोडक्ट में फर्जी यूजर बना दिए और उनमें एपीआई के द्वारा क्रिप्टो का फर्जी इन्वेस्टमेंट दिखाया और इससे आरोपी को भी प्रतिदिन रिपोर्ट मिलने लगे। आरोपी आप देखेंगे कि एंगलियम वॉलेट के एक फीचर ओटी, जिसमें कंपनी यूजर ने से ए एन एक्स लेकर उसी वैल्यू का बीटीसी कंपनी वॉलेट से यूज यूजर को देती थी, का यूज कर क्रिप्टो कर, करेंसी ए एन एक्स को बीटीसी में कन्वर्ट करता और बीटीसी बिटकॉइन को अपने और अपने परिजनों के क्रिप्टो वॉलेट में ट्रांसफर कर धोखाधड़ी करने का कार्य करता रहा। साइबर पुलिस ने अपने इन्वेस्टिगेशन में फर्जी पते को भी डिकोड करना डिकोड कर अपराध का पर्दाफाश किया है। तो याद रखिए, भोपाल को दूसरा नंबर मिला है। अगली खबर है 1 सितंबर 2022 की कि मध्य प्रदेश में आप देखेंगे क्या हुआ। मध्य प्रदेश पावर ट्रांसमिशन कंपनी के मुख्य अभियंता राजेश श्रीवास्तव ने बताया कि हाल ही में मध्य प्रदेश पावर ट्रांसमिशन कंपनी ने 400 केवी सब स्टेशन भोपाल में प्रदेश के पहले 500 एमवीए के पावर ट्रांसफार्मर को सफलतापूर्वक ऊर्जित किया है। और Madhya Pradesh power transmission company ने नवाचार करते हुए मध्य प्रदेश के अपने ट्रांसमिशन नेटवर्क में लगभग 25 करोड़ रुपए की अनुमानित लागत से पहली बार 500 एमवीए क्षमता के पावर ट्रांसफार्मर को स्थापित किया है। और मध्य प्रदेश पावर ट्रांसमिशन कंपनी ने 400 केवी सब स्टेशन भोपाल में 400, 220, 132 केवी के 315 एमवीए क्षमता के पावर ट्रांसफार्मर के लिए लगने वाले स्थान पर ही विशेष डिजाइन से तैयार हुए मेसर्स टी एंड आर द्वारा निर्मित 500 एमवीए क्षमता के पावर ट्रांसफार्मर को स्थापित किया है। और मुख्य अभियंता राजेश श्रीवास्तव ने बताया कि अब तक 400 केवी सब स्टेशनों में परंपरागत 315 एमवीए पावर ट्रांसफार्मर लगाए जाते हैं और इसके स्थान पर पहली बार 500 एमवीए क्षमता का यह पहला पावर ट्रांसफार्मर है, जिसे शासन की ज़्यादा से ज़्यादा नवाचार अपनाने की मंशा के तहत स्थापित किया गया है। और इस नवाचार का फायदा यह है कि जितनी जगह 315 एमवीए क्षमता के पावर ट्रांसफार्मर की स्थापना होने को लगती है स्थापना को लगती है उतने ही इंफ्रास्ट्रक्चर में 500 एमवीए क्षमता का ट्रांसफार्मर स्थापित कर लिया जाता है और जिससे अतिरिक्त ट्रांसफार्मर लगाने की प्रक्रिया धन और श्रम बच जाता है और साथ ही सब स्टेशनों में बढ़ने वाली अचानक लोड डिमांड को भी पूरा किया जा सकता है। इस ट्रांसफार्मर की स्थापना के उपरांत 400 केवी सब स्टेशनल भोपाल की क्षमता 1445 एमवीए हो जाएगी।
और इस ट्रांसफार्मर की क्षमता की स्थापना से भोपाल के शहरी औद्योगिक क्षेत्र के अलावा बैरागढ़, विदिशा, मुगालिया छाप के अतिरिक्त आष्टा क्षेत्र का भी को भी बेहद फायदा मिलेगा। और इस ट्रांसफार्मर की स्थापना से इस क्षेत्र में गुणवत्तापूर्ण पर्याप्त विद्युत आपूर्ति उचित वोल्टेज में की जा सकेगी। साथ ही अष्टा उज्जैन क्षेत्र को भी भोपाल से सपोर्ट मिल सकेगा। किससे? भोपाल से। अगली खबर की तरफ चलते हैं। आप देखेंगे चौदह सितंबर, चार सितंबर 2022 की घटना है। मध्य प्रदेश विद्युत वितरण कंपनी द्वारा बताया गया कि अब स्वीकृत भार से अधिक भार और अनधिकृत विद्युत के उपयोग की रोकथाम के लिए नवीनतम तकनीक पर आधारित ऑटो कट ऑफ वितरण ट्रांसफर लगाए जाएंगे और ट्रांसफार्मर और ऑटो कट ऑफ वितरण ट्रांसफार्मर लगने से उपभोक्ताओं द्वारा स्वीकृत भार से अधिक भार अथवा, अथवा अनाधिकृत विद्युत का उपयोग करने पर ये वितरण ट्रांसफार्मर स्वतः ही बंद हो जाएंगे और बिजली सप्लाई भी रुक जाएगी। और कंपनी द्वारा संबंधित क्षेत्र में अपने रिकॉर्ड में दर्ज उपभोक्ताओं की संख्या उनके वैध स्वीकृत भार के आधार पर निर्धारित क्षमता के ऑटो कट ऑफ वितरण ट्रांसफार्मर लगाए जाएंगे और जिससे संबंधित क्षेत्र में अनधिकृत विद्युत का उपयोग संभव नहीं होगा। और कंपनी ने बताया कि भोपाल के छोला जोन में 100 केवीए का ऑटो कट ऑफ वितरण ट्रांसफार्मर लगाया गया और साथ ही नर्मदापुरम में मूंग की फसल वाले क्षेत्रों में ऑटो कट ऑफ वितरण ट्रांसफार्मर लगाए गए हैं। और इससे आप देखेंगे कि वितरण ट्रांसफार्मर फेल होने पर अंकुश लगा है और साथ ही वैध कनेक्शन की संख्या में वृद्धि हुई है और कंपनी के राजस्व में भी इजाफा हुआ है। और कंपनी ने ये बताया कि सीहोर बेट में एक वितरण केंद्र जहां ट्रांसफार्मर फेल होने की दर अधिक थी, वहां सभी क्षेत्रों में ऑटो कट ऑफ वितरण ट्रांसफार्मर लगाए जा रहे हैं। और ग्रामीण क्षेत्रों में आप देखिए पायलट प्रोजेक्ट के रूप में इसे लागू कर वितरण ट्रांसफार्मर बदले जा रहे हैं और इन क्षेत्रों में ऑटो कट ऑफ वितरण ट्रांसफार्मर से मिलने वाले परिणामों की समीक्षा के बाद कंपनी के अन्य जिले भिंड, मुरैना, ग्वालियर के ग्रामीण क्षेत्रों में भी इसे लागू किया जाएगा। ऑटो कट ऑफ वितरण ट्रांसफार्मर लगने से वैध उपभोक्ताओं को निर्बाध और गुणवत्तापूर्ण विद्युत आपूर्ति सुनिश्चित होने के साथ ही एक और एक और जहां अनधिकृत विद्युत उपयोग की रोकथाम होगी, वहीं दूसरी ओर कंपनी के राजस्व में भी बढ़ोतरी होगी, वृद्धि होगी। ठीक है, अगली खबर है आपकी, ये 3 सितंबर 2022 को मध्य प्रदेश के मुख्यमंत्री शिवराज सिंह चौहान ने महिला बाल विकास विभाग की योजनाओं की समीक्षा के दौरान बताया कि मध्य प्रदेश लगातार चौथे वर्ष प्रधानमंत्री मातृत्व वंदना योजना के अमल में वर्ष 2021-22 के लिए राष्ट्रीय स्थान पर प्रथम रहा है। कितने? पहले स्थान पर है। इस योजना में मध्य प्रदेश 30 लाख से अधिक हितग्राहियों के पंजीयन, बारह सौ चौरानवे करोड़ की राशि वितरण और वर्तमान वित्त वर्ष में अगस्त माह तक दो लाख छब्बीस हजार तीन सौ छह हितग्राहियों को लाभान्वित कर देश में अव्वल है। और आप देखें बैठक में एडॉप्ट इन आंगनबाड़ी की समीक्षा के दौरान बताया गया कि आंगनबाड़ी केंद्रों के लिए प्रदेश में खिलौने, अन्य सामग्री सहित 25 करोड़ का जन सहयोग मिला है और आंगनबाड़ी केंद्रों के लिए आउटडोर खेल सामग्री, झूला, फिसल पट्टी आदि का प्रदाय हुआ है और डेढ़ हजार से अधिक केंद्र का आदर्श आंगनबाड़ी केंद्र के रूप में उन्नयन किया गया है और बच्चों के लिए जूते, चप्पल और स्वच्छता किट का भी प्रदाय हुआ है। और मुख्यमंत्री ने यह भी कहा है कि प्रधानमंत्री मातृत्व वंदना योजना में प्रथम प्रसव की पात्र गर्भवती महिला और धात्री माता को पाँच हजार रुपये की राशि और द्वितीय प्रसव में बालिका के जन्म पर शिशुवती माता को छह हजार रुपये की राशि दिलवाने का कार्य प्राथमिकता से किया जा रहा है। और इसी प्रकार कम वजन वाले बच्चों का कुपोषण दूर करने के प्रयासों में भी मध्य प्रदेश देश में सबसे आगे है। और प्रदेश में सक्षम आंगनबाड़ी और पोषण जीरो से छह माह से तीन साल आयु वर्ग के तीस लाख बच्चे पूरक पोषण आहार का लाभ ले चुके हैं। और इसी तरह आप देखेंगे दस लाख इक्यासी हजार गर्भवती और धात्री महिलाएं भी लाभान्वित हो चुकी हैं। और मध्य प्रदेश में टेक होम राशन का लाभ अड़तीस हजार अड़तीस लाख से अधिक हितग्राही ले चुके हैं। और वर्तमान में पोषण ट्रैकर पर इकहत्तर लाख बीस हजार हितग्राहियों का आधार सत्यापन भी पूरा हो चुका है। प्रदेश में तेरह संयंत्रों से टेक टेक होम राशन उत्पादन का कार्य हो रहा है। नाश्ता एवं गर्म पक, पका भोजन की आपूर्ति ग्रामीण क्षेत्रों में पचास हजार से अधिक साझा चूल्हा समूहों द्वारा की जा रही है और शहरी क्षेत्रों में भी दो हजार से अधिक समूह यह काम कर रहे हैं। प्रदेश के पचासी हजार से अधिक आंगनबाड़ी केंद्रों में पोषण कॉर्नर स्थापित हुए और साथ ही पोषण वाटिकाएं भी निर्मित की गई हैं। और मध्य प्रदेश में कम वजन के बच्चों का कुपोषण दूर करने के मामले में प्रदेश राष्ट्रीय रैंकिंग में दूसरे क्रम पर, दुबलेपन के कारण कम वजन की समस्या के समाधान में तीसरे क्रम पर और ठिगनेपन के कारण होने वाली स्वास्थ्य समस्याओं के निराकरण की दृष्टि से राष्ट्रीय रैंकिंग में छठवें क्रम पर है। और कम वजन के बच्चों की संख्या में आप देखिए जहां देश में सात प्रतिशत की गिरावट हुई है, वहीं प्रदेश में यह गिरावट सर्वाधिक नौ दशमलव आठ प्रतिशत दर्ज हुई है। और इसी तरह दुबलेपन के कारण कुपोषण की समस्या में देश में एक दशमलव सात प्रतिशत की कमी लाई गई है, वहीं मध्य प्रदेश में छह दशमलव आठ प्रतिशत कमी लाने में सफलता मिली है। और ठिगनेपन के मामलों में भी देश में तीन प्रतिशत की कमी के मुकाबले मध्य प्रदेश में छह दशमलव तीन परसेंट तीन की कमी लाने में सफलता मिली है। तो मध्य प्रदेश ने अच्छा परफॉर्मेंस किया है। और समीक्षा बैठक में लाडली लक्ष्मी योजना के क्रियान्वयन की जानकारी देते हुए बताया गया कि अब तक योजना में तैंतालीस लाख बालिकाओं को लाभ मिला है। और लाडली लक्ष्मी योजना में टू पॉइंट दो में कक्षा छः, नौ, ग्यारह और बारह की चार लाख सतासी हजार सात सौ इकतीस बालिकाओं को छात्रवृत्ति की राशि मिल रही है, स्कॉलरशिप की राशि। अगली खबर है, आप देखेंगे पाँच सितंबर 2022 को शिक्षक दिवस के अवसर पर हमारे देश की राष्ट्रपति द्रौपदी मुर्मू ने विज्ञान भवन में नई दिल्ली में मध्य प्रदेश के दो शिक्षकों नीरज सक्सेना और ओम प्रकाश पाटीदार को राष्ट्रीय शिक्षक पुरस्कार दिया है। नीरज सक्सेना और ओम प्रकाश पाटीदार। और याद रहे इस वर्ष देश भर में छियालीस शिक्षकों को राष्ट्रीय शिक्षक पुरस्कार के लिए चुना गया, जिनमें मध्य प्रदेश के दो शिक्षक भी शामिल थे। और रायसेन जिले की शासकीय प्राथमिक शाला सालीगढ़ में पदस्थ शिक्षक नीरज सक्सेना को जनजातीय इलाके में शिक्षा के स्वरूप को बदलने के लिए ये राष्ट्रीय पुरस्कार दिया गया है।
उनके जुनून की बदौलत भील जनजाति क्षेत्रों के बच्चों के शैक्षणिक स्तर में वृद्धि हुई है और बुनियादी आवश्यकताओं में सुधार कर उन्होंने एक आदर्श स्कूल स्थापित किया है। और शाजापुर जिले के शासकीय उत्कृष्ट विद्यालय में पदस्थ विज्ञान विज्ञान के लेक्चरर ओम प्रकाश पाटीदार ने शाजापुर के लिए लोक जैव विविधता पंजी तैयार करवाई है और उन्होंने विज्ञान को तकनीकी से जोड़कर आईसीटी का प्रयोग करते हुए विज्ञान जैसे कठिन विषय को विद्यार्थियों के लिए बेहद सरल बना दिया है। और याद रहे, शिक्षक दिवस के अवसर पर शिक्षा मंत्रालय का स्कूली शिक्षा और साक्षरता विभाग प्रतिवर्ष पाँच सितंबर को राष्ट्रीय समारोह का आयोजन करता है और जिसमें देश के सर्वश्रेष्ठ शिक्षकों को राष्ट्रीय पुरस्कार दिए जाते हैं। और पुरस्कारों के लिए शिक्षकों का चयन ऑनलाइन तीन स्तरीय चयन प्रक्रिया के जरिए पारदर्शी तरीके से किया जाता है। और शिक्षकों को राष्ट्रीय पुरस्कार प्रदान करने का उद्देश्य देश के शिक्षकों के अनूठे योगदान को रेखांकित करना और ऐसे शिक्षकों को सम्मान करना जिन्होंने अपनी प्रतिबद्धता व परिश्रम से न सिर्फ स्कूली शिक्षा की गुणवत्ता में सुधार किया है बल्कि अपने छात्रों के जीवन को भी समृद्ध किया है इन्होंने। तो ये भी आप लोगों को देखने को मिलेगा। अगली खबर है पांच सितंबर 2022 को राष्ट्रीय शिक्षक दिवस के अवसर पर राष्ट्रीय शिक्षक दिवस के अवसर पर प्रशासनिक अकादमी स्थित स्वर्ण जयंती ऑडिटोरियम में आयोजित समारोह में प्रदेश के चौदह शिक्षकों को राज्य स्तरीय शिक्षक पुरस्कार 2022 से सम्मानित किया गया। कितने? चौदह। और मध्य प्रदेश के स्कूल शिक्षा स्वतंत्र प्रभाव और सामान्य प्रशासन राज्य मंत्री इंदर सिंह परमार ने चयनित शिक्षकों को उनके उत्कृष्ट कार्य करने के लिए शॉल श्रीफल प्रतीक चिन्ह देकर सम्मानित किया है। चयनित शिक्षकों में प्राथमिक श्रेणी में आठ, माध्यमिक श्रेणी में छह शिक्षक शामिल हैं। और प्राथमिक श्रेणी में आप देखिए ममता शर्मा शासकीय ए शासकीय प्राथमिक शाला रघुनाथपुरा खिलचीपुर जिला राजगढ़ की हैं। के के कुलमी शासकीय कन्या माध्यमिक विद्यालय ये दशहरा मैदान जिला उज्जैन की। विपिन कुमार फौजदार ये साला सलगापुर संकुल शाहजहांपुर साहेपुर जिला नरसिंहपुर की हैं। केशव प्रसाद तिवारी ये आप देखिए मारतंड ये रीवा के हैं। अरुण कुमार पट्टी पटेरिया ये आप देखिए साला चिकित्सा जिला निवाड़ी के हैं। सरिता सिंह ये प्राथमिक शिक्षा शाला शाला ब्लॉक ये जिला अनूपपुर के हैं। घनश्याम प्रसाद यादव माध्यमिक शिक्षा हो गए आश्रम शाला चिडार ये जिला मंडला के हैं। आसाराम कुशवाहा ये आप देखिए मदनपुर जिला टीकमगढ़ का सम्मान किया गया है। तो ये पुरस्कार याद रखिए। इसी प्रकार माध्यमिक श्रेणी में सुधा सुधाकर पराशर प्राचार्य शासकीय सुभाष उत्कृष्ट माध्यमिक विद्यालय से शिवाजी नगर जिला भोपाल विजय कुमार श्रीवास्तव हैं, ये आप देखिए विदिशा जिले के हैं। जगदीश गुजराती हैं, ये आप देखिए कि बड़वानी के, जिला बड़वानी के। ज्योत्सना मालवीय हैं, ये शासकीय हाई स्कूल होडा ये झाबुआ के हैं। भूपेंद्र कुमार चौधरी ये आप देखिए चिमनाखोरी जिला सिवनी के हैं। सरिका घारू ये सौ सौडिया जिला नर्मदापुरम के हैं। दो अन्य शिक्षक राधा कृष्ण केसरी और योगेंद्र कोठारी और विशेष श्रेणी में राज्य विज्ञान शिक्षण संस्थान जबलपुर की सुषमा जॉनसन को सम्मानित किया गया है। और नवाचार एवं नव अनुसंधान के लिए राष्ट्रीय स्तर पर चयनित प्रदेश के मेधावी विद्यार्थियों का भी सम्मान किया गया है। इनमें नर्मदापुरम से नवश्री ठाकुर, आगर मालवा से लोकेश पाटीदार, नीमच से मयंक जैन को सम्मानित किया गया है।
तो ये आप लोग याद रखिएगा। पुरस्कारों से भी क्वेश्चंस पूछ लेता है डायरेक्ट। अगली खबर है आपकी, 5 सितंबर 2022 को जनजातीय कार्य कार्य आयुक्त संजय सिंह ने नवोदय शासकीय स्कूल कटारा हिल्स में चैंपियन 90 योजना का शुभारंभ किया है। और इस योजना में है क्या? अपर संचालक अनुसूचित जाति विकास संजय वासने ने कहा है कि चैंपियन 90 योजना द्वारा शासकीय विद्यालयों में विद्यालयों के एस सी एस टी विद्यार्थियों के लिए व्यावसायिक अप्रोच के साथ व्यवस्थित कोचिंग मुहैया कराई जा रही है। और ये इस आवासीय कोचिंग में फिटजी की कोचिंग के साथ अंग्रेजी और साइकोलॉजी, साइकोलॉजी विषय के शिक्षक भी पढ़ाएंगे और सभी बच्चों के भोजन, आवास एवं पढ़ाई की सर्वोत्तम व्यवस्था भी की जाएगी। और शिक्षक दिवस पर चैंपियन 90 कोचिंग के लिए स्क्रीनिंग टेस्ट द्वारा चयनित 80 बच्चों को फिटजी संस्था द्वारा स्टडी किट और टैबलेट भी दिए जाएंगे। और याद रहे, मध्य प्रदेश जनजातीय कार्य विभाग ने निजी कोचिंग संस्थान फिटजी के साथ मिलकर चैंपियन 90 पहल शुरू की है। यह संस्थान अपने सीएसआर फंड से इन विद्यार्थियों को सभी आधुनिक सुविधाओं से परिपूर्ण कोचिंग, कोचिंग सुविधा देगा। और इसके साथ ही हर विद्यार्थी को शैक्षणिक तैयारी के लिए एक टैबलेट भी निःशुल्क प्रदान किया जाएगा। और यह टैबलेट कोचिंग संस्थान के शैक्षणिक सॉफ्टवेयर से जुड़ा होगा। इसमें विद्यार्थी को ऑनलाइन शिक्षा सामग्री उपलब्ध होगी। साथ ही यह, साथ ही उन्हें अन्य जरूरी शैक्षणिक किताबें भी, भी उपलब्ध करवाई जाएंगी। तो अच्छी पहल है। अगली खबर की तरफ चलते हैं। आगे आप देखेंगे, ये 6 सितंबर 2022 को मध्य प्रदेश के मुख्यमंत्री शिवराज सिंह चौहान की अध्यक्षता में हुई बैठक में मंत्रिपरिषद ने अनुसूचित जनजाति वर्ग के युवाओं को स्वरोजगार के और अधिक अवसर प्रदान करने के लिए 3 योजनाओं की स्वीकृति प्रदान की है। इसमें आप देखेंगे भगवान बिरसा मुंडा स्वरोजगार योजना, टंड्या मामा आर्थिक कल्याण योजना और मुख्यमंत्री अनुसूचित जनजाति विशेष परियोजना वित्त परियोजना वित्त पोषण योजना शामिल है। इसमें भगवान बिरसा मुंडा स्वरोजगार योजना में विनिर्माण गतिविधियों के लिए 1 लाख से 50 लाख रुपए तक और सेवा एवं व्यवसाय गतिविधियों के लिए 1 लाख रुपए से 25 लाख रुपए तक की परियोजनाएं स्वीकृत की गई जाएंगी। और योजना का लाभ लेने वाले परिवारों की वार्षिक आय आप देखेंगे 12 लाख रुपए से अधिक नहीं होनी चाहिए। और योजना में हितग्राहियों को बैंक द्वारा वितरित एवं शेष ऋण पर 5% प्रतिवर्ष की दर से ब्याज अनुदान और बिल ऋण बैंक ऋण गारंटी शुल्क पिछले दर पर अधिकतम 7 वर्षों मॉरेटोरियम अवधि सहित निगम द्वारा वहन किया जाएगा। और आवश्यकता अनुसार इच्छुक, इच्छुक अभ्यर्थियों को प्रशिक्षण भी दिया जाएगा। और टंड्या मामा आर्थिक कल्याण योजना में ऐसे अनुसूचित जनजाति के सदस्य जो आयकर दाता नहीं हो, जिनकी उम्र 18 से 55 वर्ष के मध्य हो, उन्हें सभी प्रकार के स्वरोजगार गतिविधियों के लिए 10,000 से 1 लाख रुपए तक की परियोजना के लिए बैंक ऋण से दिलवाकर हितग्राही को 7% ब्याज अनुदान और बैंक ऋण गारंटी शुल्क प्रचलित दर पर अधिकतम 5 वर्षों के लिए दिया जाएगा।
और मुख्यमंत्री अनुसूचित जनजाति विशेष परियोजना वित्त पोषण योजना में मुख्यतः अनुसूचित जनजाति वर्ग के हितग्राहियों को लाभान्वित करने के लिए विभिन्न विभागों अथवा जिला कलेक्टर से प्राप्त होने वाले ऐसे विशेष परियोजना प्रस्ताव जो लाइन विभाग की पिछलित किसी भी परियोजना, योजना परियोजना में किया जाना संभव ना हो तथा अनुसूचित जनजाति वर्ग के लिए किया जाना अत्यंत उपयोगी एवं आवश्यक हो, को वित्त पोषण के लिए अधिकतम दो करोड़ रुपए तक की संपूर्ण परियोजना लागत राशि शासन द्वारा अनुदान के रूप में प्रदान की जाएगी। और इसमें आप देखें कृषि, पशुपालन, मत्स्य पालन, उद्यानिकी, पंचायत एवं ग्रामीण विकास, ऊर्जा, तकनीकी शिक्षा, कौशल विकास एवं रोजगार, आयुष और लोक स्वास्थ्य एवं परिवार कल्याण विभाग आदि से प्राप्त ऐसे विषयों परियोजनाओं प्रस्ताव को मुख्य मुख्य सचिव की अध्यक्षता में गठित राज्य परियोजना क्रियान्वयन समिति की अनुशंसा पर परियोजना लागत राशि प्रदान की जाएगी। और योजना में आप देखें स्वरोजगार, आजीविका, कौशल उन्नयन, संवर्धन एवं नवाचार संबंधी परियोजनाओं को प्राथमिकता के आधार पर वित्त पोषण किया जाएगा। और परियोजना में कम से कम 50 प्रतिशत लाभार्थी अनुसूचित जनजाति वर्ग के होना अनिवार्य है। ये शर्त रखी गई है एक तरह से। अगली खबर की तरफ चलते हैं। 6 सितंबर 2022 को मध्य प्रदेश के पशुपालन एवं डेयरी मंत्री प्रेम सिंह पटेल ने भोपाल में प्रदेश के पहले बकरी पालन को प्रोत्साहन एवं उद्यमिता विकास हेतु पशुपालन सम्मेलन का शुभारंभ किया है। और सम्मेलन को संबोधित करते हुए प्रेम मंत्री प्रेम सिंह पटेल ने कहा है कि आधुनिक तकनीक अपना कर पशुपालन विभाग के सहयोग से बकरी पालन करें और अच्छी आय अर्जित करें। उन्होंने बकरी पालकों को बैंक ऋण लेने में आ रही कठिनाइयों को दूर करने का आश्वासन दिया है। अपर मुख्य सचिव पशुपालन एवं डेयरी जे एन कंसोटिया ने कहा है कि प्रदेश में उच्च नस्ल की बकरी वंश को बढ़ाने के लिए कृत्रिम गर्भाधान कार्यक्रम चिन्हित जिलों से आरंभ कर जल्द ही पूरे प्रदेश में शुरू किया जाएगा। और जे एन कंसोटिया ने कंसोटिया ने बताया कि कुक्कुट व्यवसाय को पिछले साल से पंजीकृत किया जा रहा है, अब बकरी पालन को भी पंजीकृत किया जाएगा। और आप देखें वेटरनरी काउंसिल ऑफ इंडिया के अध्यक्ष डॉक्टर उमेश चंद्र शर्मा ने कहा है कि बकरी पालन में मध्य प्रदेश देश में पांचवें स्थान पर और विश्व में भारत दूसरे स्थान पर है। बकरी की उच्च नस्ल के लिए कृत्रिम गर्भाधान बहुत जरूरी है। अच्छी नस्ल का बकरा एक से डेढ़ लाख रुपए में मिलता है और कृत्रिम गर्भाधान से पालक को यह सुविधा हिम, हिमिकृत स्ट्रा को से मात्र सत्तर रुपये में उपलब्ध होगा। और संचालक डॉक्टर आर के मेहिया ने मेहिया ने कहा है कि प्रदेश में पिछली पशु गणना के मुकाबले बकरी बकरी संख्या में अड़तीस प्रतिशत की वृद्धि इस बात का प्रमाण है कि बकरी पालन के प्रति लोगों में रुझान बढ़ा है। और आपको बता दूं, मुर्गी पालन हो, पशुपालन हो, ये भी आप देखिए कोई खराब व्यवसाय नहीं है। आप लोगों को मालूम होना चाहिए कि इससे भी लोग अच्छा पैसा का, पैसा कमा रहे हैं, नौकरी भी नहीं पा रही है। लेकिन आप देखते हैं भारत में इससे बड़ा अजीब देखा जाता है कि अच्छा तुम मुर्गी पालन करवा रहे हो, ऐसे कहा जाता है जैसे बहुत डकैती डालने वाला काम कर रहे हो, कोई बदनामी वाला काम कर रहे हो।
6 सितंबर 2022 को मध्य प्रदेश की पर्यटन, संस्कृति और धार्मिक न्यास एवं धर्मस्व मंत्री उषा ठाकुर ने कुशाभाऊ ठाकरे कन्वेंशन सेंटर में क्राफ्ट एंड आर्ट प्रदर्शनी हस्तकला बाजार का शुभारंभ किया है। और पर्यटन बोर्ड द्वारा रिस्पॉन्सिबल टूरिज्म मिशन में यह प्रदर्शनी लगाई गई है और प्रदेश के छह कल्चरल जोन से इकतालीस आर्ट फॉर्म के तिरानवे शिल्पकार प्रदर्शनी में अपने उत्पाद प्रदर्शित कर रहे हैं। और हस्तकला बाजार प्रदर्शनी में लगभग 16 जिलों से आप देखेंगे 28 शिल्प उत्पाद के स्टॉल लगाए गए हैं और साथ ही छह उत्पाद की लाइव प्रदर्शनी भी लगाई गई है। छतरपुर का आप देखें टेराकोटा और लोहे शिल्प, बैतूल का बेल मेटल, सतना का कांसा, ओरछा की बुंदेली पेंटिंग, देवास का औद्योगिक अपशिष्ट लकड़ी से बनाई गई वस्तुएं, भोपाल का हैंडलूम हैंडीक्राफ्ट और जरी जरदोजी, राजगढ़ का कपड़ा अपशिष्ट उत्पाद, अलीराजपुर की हैंडक्राफ्ट पेंटिंग, खंडवा के हाथ कढ़ाई और कागज उत्पाद के साथ महेश्वर हैंडलूम, बांस शिल्प, प्राकृतिक शहद और मार्बल स्टोन की वस्तुएं प्रदर्शित की गई हैं। तो ये भी आपको देखने को मिलेंगी। अगली खबर आप देखेंगे, ये 8 सितंबर सितंबर 2022 को खेल एवं युवा कल्याण मंत्री यशोधरा राजे सिंधिया ने बताया कि अगले वर्ष में मध्य प्रदेश में पहली बार ISSF world cup shooting championship की मेजबानी करेगा। और आप देखेंगे कि वर्ष 2023 में 20 से 31 मार्च के मध्य अंतर्राष्ट्रीय स्तर के प्रतिष्ठित शूटर्स भोपाल के बिशनखेड़ी स्थित राज्य शूटिंग अकादमी ऑफ एक्सीलेंस में अपना हुनर दिखाएंगे। और मंत्री सिंधिया ने बताया कि मध्य प्रदेश राज्य शूटिंग अकादमी ऑफ एक्सीलेंस सभी स्तर से अंतर्राष्ट्रीय मानकों को पूरा करती है और अकादमी अत्याधुनिक सुविधा से लैस है और यहाँ पर अंतर्राष्ट्रीय स्तर की शूटिंग रेंज निर्मित है। उन्होंने कहा कि शूटिंग विधा में नित्य नई टेक्नोलॉजी का इस्तेमाल किया जा रहा है और मध्य प्रदेश अकादमी में उच्च कोटि के अधोसंरचना निर्माण के साथ खिलाड़ियों को हर प्रकार की सुविधा उपलब्ध कराई गई है। यही कारण है कि अकादमी में देश के प्रतिष्ठित शूटर्स लगातार भोपाल शूटिंग रेंज में प्रशिक्षण के लिए आते हैं, प्रशिक्षण लेते हैं। अगली खबर आप देखेंगे, आठ कब सात सितंबर 2022 को राजधानी भोपाल के कुशाभाऊ ठाकरे कन्वेंशन सेंटर में आयोजित international centre for responsible tourism award समारोह में एमपी टूरिज्म बोर्ड ने चार स्वर्ण पदक और एक रजत जीता है, टोटल पांच। मध्य प्रदेश पर्यटन संस्कृति और धार्मिक न्यास एवं धर्मस्व मंत्री उषा ठाकुर ने शिवशेखर शुक्ला प्रमुख सचिव पर्यटन और संस्कृति और प्रबल संचालक टूरिज्म बोर्ड के हैं। डॉक्टर हेरोल्ड गुडविन AICRT के संस्थापक निदेशक और रिस्पॉन्सिबल टूरिज्म पार्टनरशिप के प्रबंध निदेशक हैं के साथ ये विजेताओं को पुरस्कार किया है, विजेताओं को पुरस्कृत किया है। टूरिज्म बोर्ड के अंतर्गत संचालित ग्रामीण पर्यटन परियोजना, महिलाओं के लिए सुरक्षित पर्यटन स्थल परियोजना, रिस्पॉन्सिबल सोविनियर सोविनियर डेवलपमेंट परियोजना, प्रोजेक्ट हमसफर इत्यादि परियोजनाओं के लिए यह अवार्ड दिए गए हैं। और आप देखेंगे कि समारोह में नौ कैट नौ कैटेगरी के कुल 26 अवार्ड दिए गए। मध्य प्रदेश टूरिज्म बोर्ड को increase diversity in Tourism how inclusive give is our industries going the local economic benefit contributing to cultural heritage और increase tourism contribution to natural heritage and biodiversity category में गोल्ड मेडल मिला है, गोल्ड मिला है। और साथ ही access for the differently abled as travellers employees and holiday makers category में सिल्वर अवार्ड अपने नाम किया है। याद रहे ICRT ICRT award responsible tourism के क्षेत्र में दुनिया के सबसे प्रतिष्ठित अवार्ड में से एक है। इसका आयोजन प्रतिवर्ष international centre for responsible tourism द्वारा किया जाता है। खास बात यह है कि अवार्ड पहली बार लंदन से बाहर हुआ है। कहाँ से? लंदन से बाहर हुआ है। अगली खबर आप देखेंगे 8 सितंबर 2022 को मध्य प्रदेश जनसंपर्क विभाग द्वारा दी गई जानकारी के अनुसार मुख्यमंत्री शिवराज सिंह चौहान द्वारा यूथ महापंचायत की में की गई घोषणाओं, घोषणाएँ, घोषणा अनुसार प्रदेश के विश्वविद्यालय और महाविद्यालयों में युवा सेल का गठन किया जाएगा। किसका? युवा सेल का। युवा सेल युवा नीति के क्रियान्वयन के लिए विश्वविद्यालय एवं महाविद्यालय स्तर पर होने वाली गतिविधियों को की निरंतर समीक्षा और उत्कृष्ट संचालन के लिए आयोजन समिति को सुझाव प्रस्तुत करेगी। युवा सेल का मुख्य उद्देश्य विश्वविद्यालय एवं महाविद्यालय में युवाओं के मध्य सकारात्मक एवं आदर्श वातावरण को निर्मित करना है और विश्वविद्यालय स्तर पर युवा सेल के संरक्षक कुलपति होंगे और वरिष्ठ संकाय अधिष्ठाता अध्यक्ष समन्वय राष्ट्रीय सेवा योजना सचिव होंगे। और संरक्षक द्वारा प्रवीणता के आधार पर मनोनीत चार विद्यार्थी एनएसएस, एनसीसी, खेलकूद एवं साहित्य सांस्कृतिक गतिविधियों के एक एक विद्यार्थी, दो एल्यूमनाई और दो अभिभावक, एक महिला, एक पुरुष, एक सांसद और एक विधायक प्रतिनिधि सदस्य होंगे इसमें। और आप देखें इसी प्रकार महाविद्यालय में युवा सेल के संरक्षक प्राचार्य होंगे। महाविद्यालय के वरिष्ठ प्राध्यापक अध्यक्ष, एनसीसी अधिकारी, एनएसएस के कार्यक्रम अधिकारी सचिव, प्रवीणता के आधार पर दो स्नातक और दो स्नातकोत्तर विद्यार्थी एनएसएस, एनसीसी, खेलकूद, साहित्यिक सांस्कृतिक गतिविधियों में शामिल एक विद्यार्थी सदस्य के रूप में शामिल होंगे। दो एल एलुमनाई, दो अभिभावक, एक महिला, एक पुरुष सदस्य होंगे। सांसद प्रतिनिधि और विधायक प्रतिनिधि भी होंगे इसमें सदस्य होंगे। युवा सेल युवा नीति के मार्गदर्शी सिद्धांतों के अनुरूप प्राप्त निर्देशों के परिपालन में कार्य करेंगी और उसके अनुसार विश्वविद्यालय महाविद्यालय में आयोजित गतिविधियों का संचालन करेंगी। क्या करेंगी? संचालन करेंगी। अगली खबर की तरफ बढ़ते हैं। 11 सितंबर 2022 को मुख्यमंत्री शिवराज सिंह चौहान ने कूनो पालनपुर नेशनल पार्क में आयोजित चीता मित्र सम्मेलन को संबोधित करते हुए कहा कि कूनो नेशनल पार्क से विस्थापित हुए ऐसे ग्राम जो अभी भी मजरे, मजरे टोले हैं, उन्हें पूर्ण राजस्व ग्राम का दर्जा दिया जाएगा। और मुख्यमंत्री ने कहा है कि इस क्षेत्र में 5 स्किल डेवलपमेंट केंद्र बनाए जाएंगे और इनसे क्षेत्रीय युवाओं को प्रशिक्षण दिलाकर रोजगार उपलब्ध कराया जाएगा। और याद रहे, कूनो नेशनल पार्क में काफी पहले एशियाटिक लायन को बसाने के लिए स्थानीय 2 दर्जन गांव के सहरिया आदिवासियों को विस्थापित किया गया था। और श्योपुर के कूनो पालनपुर नेशनल पार्क में अफ्रीकन देश नामीबिया से चीते लाकर बसाया जा रहा है। और पहले एशियन चीतों को कूनो में बसाने की योजना थी, लेकिन ईरान में उनकी सीमित संख्या को देखते हुए अफ्रीका के चीतों को अब कूनो में लाया जा रहा है। और प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी 17 सितंबर को मध्य प्रदेश के दौरे पर आएंगे। इसी दिन कूनो नेशनल पार्क में अफ्रीकी चीतों को शिफ्टिंग भी होगी। और सरकार के सूत, माने सूत्रों की माने तो बताया गया कि नामीबिया से आठ चीतों को भारत लाने के लिए एमओयू किया गया था, लेकिन तीन चीते भारत सरकार ने रिजेक्ट कर दिए, इसलिए पहले चरण में पांच चीते कूनो नेशनल पार्क में शिफ्ट किए जा रहे हैं। और वन विभाग के सूत्रों के मुताबिक चीतों को फिर से देश में लाने के लिए लंबे समय से प्रोजेक्ट चलाया जा रहा है। 2019 में सुप्रीम कोर्ट ने नेशनल टाइगर कंजर्वेशन अथॉरिटी को इसकी मंजूरी दी थी। प्रयोग के लिए अफ्रीकन चीतों को भारत के जंगलों में लाया जा रहा है। और चीतों को भारत लाने की पहल 2010 में तत्कालीन पर्यावरण मंत्री जयराम रमेश ने दी। पहली बार 28 जनवरी 2020 को सुप्रीम कोर्ट ने चीतों को भारत लाने की अनुमति दी थी। साथ ही कोर्ट ने राष्ट्रीय बाघ संरक्षण प्राधिकरण को चीतीकरण के चीतों के लिए उपयुक्त जगह खोजने का आदेश दिया था। कई राष्ट्रीय उद्यानों पर विचार के बाद एक्सपर्ट्स ने पृथ्वी पर, पर जाने वाले सबसे पाए तेज पृथ्वी पर जाने वाले सबसे पाए तेज जानवर की देश में व्याप वापसी के लिए सबसे तेज आप देखते हैं दौड़ता है। प्रदेश के श्योपुर के कूनो पालनपुर राष्ट्रीय उद्यान को चुना है। और भारत में सत्तर साल पहले चीते विलुप्त हो चुके थे। छत्तीसगढ़ राज्य में आखिरी बार 1950 में चीता देखा गया था, इसके बाद ये देश में कहीं नजर नहीं आए। और आप देखेंगे कि कूनो पालनपुर नेशनल पार्क 750 वर्ग किलोमीटर में फैला हुआ, जो 6800 वर्ग किलोमीटर क्षेत्र में फैले खुले वन क्षेत्र का हिस्सा है। चीतों को फिर से बसाने के लिए देश के सबसे बेहतर पर्यावास में से एक है। इसमें आप देखेंगे चीतों के लिए अच्छे शिकार की सुविधा भी मौजूद है, क्योंकि यहाँ हिरन, चिंकारा, नीलगाय, सांभर, लंगूर एवं चीतल बड़ी तादाद में आपको देखने को मिलेंगे यहाँ, तो ये भी याद रखिएगा। अगली खबर है, आप देखेंगे 11 सितंबर 2022 को हिंदुओं के सबसे बड़े धर्मगुरु द्वारका शारदा पीठ के शंकराचार्य स्वामी स्वरूपानंद सरस्वती का मध्य प्रदेश के नरसिंहपुर जिले के झोतेश्वर स्थित परमहंसी गंगा आश्रम में अंठानवे वर्ष की उम्र में डेथ हो गई। कितने? अंठानवे वर्ष की। और स्वामी स्वरूपानंद सरस्वती का जन्म 2 सितंबर 1924 को मध्य प्रदेश के सिवनी जिले में जबलपुर के पास दिघोरी गांव में ब्राह्मण परिवार में हुआ था। और याद रहे, शंकराचार्य हिंदू धर्म के चार पीठों के सबसे बड़े महंत होते हैं। और जगत गुरु शंकराचार्य श्री स्वामी स्वरूपानंद सरस्वती जी दो मठों द्वारका और ज्योति मठ के शंकराचार्य थे। माता पिता ने इनका नाथ पोथीराम उपाध्याय रखा था। और नौ बरस की उम्र में उन्होंने घर का त्याग कर दिया, कर या धर्म यात्राएं प्रारंभ कर दी थी। और इस दौरान वह काशी पहुंचे और वहां उन्होंने ब्रह्मलीन श्री स्वामी करपात्री महाराज से वेद विद्या, वेदांग और शास्त्रों की शिक्षा ली थी। 1942 में गांधी जी ने अंग्रेजों भारत छोड़ो का नारा दिया था और ये स्वतंत्रता संग्राम में कूद पड़े और 19 साल की उम्र में क्रांतिकारी साधु के रूप में प्रसिद्धि प्रसिद्ध हुए। और इसी दौरान उन्होंने वाराणसी की जेल में 9 महीने अपने गृह राज्य मध्य प्रदेश की जेल में 6 महीने की सजा भी काटी। और वे करपात्री महाराज के राजनीतिक दल राम राज्य परिषद के अध्यक्ष भी थे। 1940 में वे दंडी सन्यासी बनाए गए और 1981 में उन्हें शंकराचार्य की उपाधि मिली। 1950 में इन्होंने शारदा पीठ शंकराचार्य स्वामी ब्रह्मानंद सरस्वती से दंड संन्यास से की दीक्षा ली और स्वामी स्वरूपानंद सरस्वती नाम से जाने जाने लगे।
और शंकराचार्य स्वामी स्वरूपानंद सरस्वती स्वतंत्रता सेनानी, राम सेतु रक्षक, गंगा को राष्ट्रीय नदी घोषित करवाने वाले और राम जन्मभूमि के लिए लंबा संघर्ष करने वाले, गौरक्षा आंदोलन के प्रथम सत्याग्रही, रामराज परिषद के प्रथम अध्यक्ष, पाखंडवाद के प्रबल विरोधी रहे हैं। क्या रहे? विरोधी रहे हैं। आगे चलते हैं हम लोग। अगली खबर है 12 सितंबर 2022 को राज्य शासन द्वारा जिला कलेक्टर्स की अध्यक्षता में वेटलैंड संरक्षण समितियों का गठन किया गया है। और समिति में मुख्य कार्यपालन अधिकारी जिला पंचायत ग्रामीण क्षेत्रों के लिए और आयुक्त नगर निगम और मुख्य नगर पालिका अधिकारी नगर निगम परिषद और नगरीय क्षेत्रों में सदस्य सचिव होंगे। और सदस्यों में जिला वन मंडलाधिकारी, जिला भू बंदोबस्त अधिकारी, अधीक्षण या कार्यपालन या फिर सहायक मंत्री, लोक स्वास्थ्य यांत्रिकी और जल संसाधन विभाग, संयुक्त संचालक या उप संचालक, सहायक संचालक नरम नगर तथा ग्राम निवेश, कृषि मछली पालन क्षेत्रीय अधिकारी, मध्य प्रदेश प्रदूषण नियंत्रण बोर्ड और राज्य वेटलैंड प्राधिकरण एप्को के अधिकारी होंगे। और आप देखें जिला वेटलैंड संरक्षण समिति के कर्तव्यों में जिला स्तर पर तालाबों के समग्र संरक्षण और प्रबंधन के संबंध में समुचित कार्रवाई करना, राज्य वेटलैंड प्राधिकरण की सहयोगी इकाई के रूप में कार्य करना, जिलों में वेटलैंड नियम 2017 का प्रभावी क्रियान्वयन और राज्य और केंद्र शासन द्वारा संचालित योजनाओं के क्रियान्वयन, मूल्यांकन और निगरानी में राज्य वेटलैंड प्राधिकरण का सहयोग करना शामिल है। और समिति के जिलों के तालाबों, जिले के तालाबों की समस्त जानकारी एकत्रित कर डाटाबेस तैयार कर, करेगी और उसके संधारण के लिए भी उत्तरदायी होगी। समिति जिले में तालाबों के संरक्षण से जुड़े संबंधी संबंधित विभागों, हितधारकों के बीच समन्वय करने के साथ चिन्हित डिजिटल वेटलैंड इन्वेस्टी के अनुसार तालाबों की पहचान और मैदानी स्तर पर पुष्टि करेगी। और समिति वेटलैंड, तालाब, नदी, अन्य जल स्रोतों, प्राकृतिक संसाधनों के पर्यावरणीय संरक्षण और प्रदूषण नियंत्रण के लिए लोगों को जागरूक करने के लिए जागरूकता प्रशिक्षण और क्षमता विकास के कार्यक्रमों का आयोजन विश्व वेटलैंड दिवस, विश्व जल दिवस, विश्व पृथ्वी दिवस, विश्व पर्यावरण दिवस आदि विशेष अवसर पर की जाएगी। अगली खबर की तरफ चलते हैं। ये आप देखिए 13 सितंबर 2022 को मध्य प्रदेश के नवीन और नवीकरणीय ऊर्जा मंत्री हरदीप सिंह डंग ने प्रधानमंत्री किसान ऊर्जा सुरक्षा महाअभियान कुसुम ए एवं सी के साथ सांची सोलर सिटी और सौर परियोजना की स्थापना के लिए चयनित विकासकों और किसानों को लेटर ऑफ अवार्ड वितरित किए हैं। ऊर्जा मंत्री हरदीप सिंह डंग और ऊर्जा विकास निगम के अध्यक्ष गिरिराज दंडोतिया ने कुसुम ए योजना में चयनित नौ किसानों और डेवलपर को चौदह मेगावाट के लेटर ऑफ अवार्ड का वितरण किया है। सांची के पहाड़ी क्षेत्रों की भूमि पर आठ मेगावाट के सौर संयंत्रों की स्थापना हेतु developer developer national hydro power development corporation के प्रबंध संचालक बी के सिन्हा ने लेटर ऑफ अवार्ड ग्रहण किया है। और याद रखिए, ऊर्जा विभाग विकास निगम द्वारा प्रदेश में चिन्हित 900 से अधिक सब स्टेशनों पर सौर ऊर्जा से विद्युत उत्पादन के लिए चार चरण में लगभग 112 मेगावाट के सौर ऊर्जा संयंत्र की स्थापना के लिए चयनित सौर ऊर्जा उत्पादकों के पावर मैनेजमेंट कंपनी के साथ इकहत्तर मेगावाट के विद्युत क्रय अनुबंध किए जा चुके हैं।
और मंत्री ने कहा है कि कुसुम सी योजना किसान, शासन, जनता और पर्यावरण सभी के लिए बहुत अच्छी योजना है। किसान बिजली बेचकर आय अर्जित करता है और लगभग 1000 किसानों के पंप सौर ऊर्जा ऊर्जीकृत करने के निर्देश जारी कर दिए गए हैं। और किसानों को इससे न केवल सिंचाई की सुविधा मिलेगी बल्कि दिल, दिन में बिजली भी मिलेगी। योजना में सोलर संयंत्र स्थापना के लिए 30 प्रतिशत केंद्रीय सहायता राशि प्रदान की जाती है और चयनित डेवलपर्स की को 4 मेगावाट क्षमता के सौर संयंत्रों की स्थापना के लिए परियोजना आवंटन पत्र दिए गए हैं। ये भी याद रखिएगा। अगली खबर है आपकी, ये आप देखेंगे 15 सितंबर 2022 को केंद्रीय सड़क परिवहन राजमार्ग राजमार्ग मंत्री नितिन गडकरी ने ग्वालियर में विकास के नए आयाम के रूप में जोड़ने जा रहे एलिवेटेड रोड, अंतर्राज्यीय बस टर्मिनल और 120 किलोमीटर लंबी सात सड़कों सहित लगभग एक हजार एक, एक हजार एक सौ निन्यानवे, ग्यारह सौ निन्यानवे करोड़ रुपए लागत के विकास कार्यों का शिलान्यास और लोकार्पण किया है। और शिलान्यास लोकार्पण समारोह में केंद्रीय सड़क परिवहन राज्य मंत्री नितिन गडकरी ने कई घोषणाएं की हैं। एक घोषणाएं क्या क्या हैं? ग्वालियर शहर में स्वर्ण रेखा नदी पर दोनों चरणों का एलिवेटेड रोड अत्याधुनिक मलेशिया से आई नई तकनीक के साथ बनाया जाएगा। एलिवेटेड रोड के दोनों चरण के टेंडर एक साथ निकाले जाएंगे। छह लेन का Agra Gwalior greenfield expressway Yamuna expressway से जुड़ेगा और मात्र तीन घंटे में दिल्ली से ग्वालियर की दूरी तय की जा सकेगी। लगभग सतासी किलोमीटर लंबे इस एक्सप्रेसवे का निर्माण लगभग पच्चीस सौ करोड़ रुपए की लागत से होगा। आगरा ग्वालियर एक्सप्रेसवे के किनारे लॉजिस्टिक पार्क की स्थापना की जाएगी और ग्वालियर आगरा के पुराने मार्ग का जीर्णोद्धार कर फोर लेन सीमेंट कंक्रीट मार्ग बनाया जाएगा। और ग्वालियर भिंड इटावा राष्ट्रीय राजमार्ग बारह सौ करोड़ रुपए की लागत से फोर लेन मार्ग में तकदीर तब्दील किया जाएगा। मुरैना से सबलगढ़ तक तीन सौ करोड़ रुपए की लागत से बहत्तर किलोमीटर लंबा फोर लेन सड़क मार्ग बनाया जाएगा। ग्वालियर शहर में फूलबाग से किले तक एक सौ बीस करोड़ रुपए की लागत से रोपवे का निर्माण कराया जाएगा और इससे ग्वालियर के पर्यटन विकास में नए आयाम स्थापित होंगे। ग्वालियर किला आप लोग घूमने गए होंगे ना, वहीं की बात हो रही है। ग्वालियर में जलालपुर बरौरा के बीच नया रेलवे ओवरब्रिज बनाया जाएगा। आरओबी के निर्माण से जलालपुर और बरौरा सहित लगभग दो दर्जन गांवों को सुगम आवागमन की सुविधा मिलेगी और साथ ही शनिश्चरा मंदिर जाने वाले श्रद्धालुओं को भी आवागमन में आसानी रहेगी। और मुख्यमंत्री शिवराज सिंह चौहान ने घोषणा की कि इक्वेशन सेंटर का निर्माण कर ग्वालियर को फिर से औद्योगिक हब बनाया जाएगा और यहाँ पर औद्योगिक निवेश के साथ पर्यटन, मेडिकल, इलेक्ट्रॉनिक हब बनाने का भी काम किया जाएगा यहाँ कहाँ ग्वालियर में। और फूलबाग पर ही आप देखते हैं कि रानी लक्ष्मीबाई की समाधि भी आपको देखने को मिलती है, तो ये भी याद रखिएगा। अगली खबर है आपकी, 16 सितंबर 2022 को मुख्य निर्वाचन पदाधिकारी अनुपम राजन ने बताया कि बुरहानपुर वोटर आईडी का कार्ड से आधार नंबर को शत प्रतिशत जोड़ने वाला मध्य प्रदेश का पहला जिला बन चुका है। अब आप देखिए आधार कार्ड और आपके वोटर आईडी को जोड़ा जा रहा है ना, तो उसी की बात हो रही है। और मुख्य निर्वाचन पदाधिकारी ने बताया कि नर्मदापुरम जिले की पिपरिया विधानसभा ने भी 100% मतदाताओं के पहचान पत्र को आधार नंबर से जोड़ने का काम पूरा कर लिया है। और भारत निर्वाचन आयोग द्वारा 1 अगस्त से आधार संग्रहण अभियान चलाया जा रहा है और जिसके अंतर्गत मध्य प्रदेश, मध्य प्रदेश में अब तक चार करोड़ इक्कीस लाख बयासी हजार चार सौ मतदाताओं के वोटर आईडी कार्ड से आधार नंबर जोड़ लिया है। और बुरहानपुर जिले की दोनों विधानसभाओं में आप देखेंगे कि ये पांच लाख पचपन हजार सात सौ पंद्रह और नर्मदापुरम जिले की पिपरिया विधानसभा में कितना, ये आप देखें दो लाख बारह हजार तिहत्तर मतदाताओं की संख्या है और जिसमें शत प्रतिशत मतदाताओं के वोटर आईडी कार्ड से आधार नंबर जोड़ दिया गया है। इससे आप देखिए कि अलग-अलग क्षेत्र में वोट नहीं डाल पाएगा, क्योंकि आपने देखा होगा कई लोगों के एक से ज्यादा क्षेत्र में भी आपके वोट होते हैं, वोटर सूची में शामिल होता है, तो वो भी रुकेगा और धांधली भी रुकेगी, फर्जी वोट भी नहीं डाल पाएंगे। और भारतीय निर्वाचन आयोग की बात करें, इलेक्शन कमीशन ऑफ इंडिया की, तो आप देखते हैं ये संवैधानिक संस्था है। संविधान के अनुच्छेद 324 को अगर आप लोग पढ़ें तो चुनाव आयोग की स्थापना की बात की गई है। नई दिल्ली में हेडक्वार्टर देखने को मिलेगा। और पहले मुख्य चुनाव आयुक्त सुकुमार सेन थे। कौन थे? सुकुमार सेन थे। अगली खबर है, आप देखेंगे 15 सितंबर 2022 को मध्य प्रदेश स्कूल शिक्षा विभाग ने मुख्यमंत्री शिवराज सिंह चौहान के जिलों की शैक्षिक रैंकिंग प्रणाली विकसित करने के निर्देश अनुसार सत्र 2022-23 में कक्षा पहली से आठवीं तक के लिए जिलों का रिपोर्ट कार्ड जारी किया है। और इसमें क्या देखने को मिला है, संचालक राज्य शिक्षा केंद्र धनराज धनराजू एस ने बताया कि जिला रिपोर्ट कार्ड के अनुसार छतरपुर जिले को पहला, बालाघाट को दूसरा और छिंदवाड़ा को तीसरा स्थान दिया गया है। छतरपुर पहले पर, बालाघाट दूसरे पर और छिंदवाड़ा तीसरे नंबर पर इसमें। और इसी तरह से आप देखेंगे संभाग अनुसार ग्रेडिंग में संभा, सागर संभाग को पहला स्थान मिला है, जबलपुर को दूसरा और नर्मदापुरम को तीसरा दिया गया है। और संचालक ने बताया कि विगत रैंकिंग की तुलना में निवाड़ी जिले में ने इकतीस पायदान की छलांग लगाते हुए दसवां स्थान प्राप्त किया है और गुना ने पिछली रैंकिंग में इक्यावन सुधार करते हुए इस बार बाईसवीं रैंकिंग प्राप्त की है। और रिपोर्ट में प्राथमिकता के आधार पर अनेक कार्यबिंदु निर्धारित किए गए। रिपोर्ट में मुख्यतः बच्चों के नामांकन का एवं ठहराव, गुणवत्तापूर्ण शैक्षिक उपलब्धियां, शिक्षकों का शैक्षणिक उन्नयन, समानता, अधोसंरचना एवं भौतिक सुविधाएं और सुशासन प्रक्रियाएं आदि को छह मुख्य भागों में बांटा गया है। रैंकिंग में कुल बत्तीस सूचकांक सम्मिलित हैं और प्रत्येक तिमाही की प्राथमिकता के अनुसार समसामयिक रूप से परिवर्तन किए जाते रहेंगे, ये भी देखने को मिलेगा। इस तरह की रैंकिंग भी जारी की जाती है, उसमें क्या क्रम है, पहले नंबर पर कौन है, उसे जरूर याद रखा करिएगा।
अगली खबर है 15 सितंबर 2022 को मध्य प्रदेश जनसंपर्क विभाग द्वारा दी गई जानकारी के अनुसार बाल देख रेख संस्थाओं को छोड़ने वाले 18 वर्ष से अधिक आयु के बालक और बालिकाओं को आर्थिक एवं शैक्षणिक सहयोग देकर समाज में पुनर्स्थापित करने और 18 वर्ष की आयु तक के अनाथ बच्चों जो अपने संबंधियों अथवा संरक्षकों के साथ जीवन यापन कर रहे हैं को आर्थिक सहायता उपलब्ध कराने के उद्देश्य से मुख्यमंत्री बाल आशीर्वाद योजना आरंभ की गई है। ये याद रखिएगा किस योजना का किससे संबंध है, ये क्वेश्चन भी पूछा जाता है। और इस योजना के क्रियान्वयन के लिए महिला एवं बाल विकास विभाग को नोडल विभाग बनाया गया है। और आफ्टर केयर के संदर्भ में बाल देखरेख संस्था में निर्मुक्ति दिनांक के वर्ष की सम, को सम्मिलित करते हुए निरंतर पांच वर्ष तक निर्वासित बच्चे पात्र होंगे। इसमें आफ्टर केयर में आर्थिक सहायता, इंटर्नशिप, व्यवसायिक प्रशिक्षण, शिक्षा के लिए निर्धारित समयावधि अथवा 24 वर्ष की आयु जो भी पहले हो तक दी जाएगी। और आगे आप देखेंगे उद्योग विकास विभाग द्वारा जिला बाल संरक्षण अधिकारी महिला एवं बाल विकास विभाग से प्राप्त सूची में उल्लेखित केयर लीवर्स की योग्यता के अनुसार औद्योगिक संस्थान, प्रतिष्ठान, प्रतिष्ठित संस्थाओं की पहचान कर इंटर्नशिप देकर उसी संस्था में यथासंभव रोजगार उपलब्ध करवाया जाएगा। और इंटर्नशिप अवधि के दौरान पाँच हजार रुपये प्रति माह की आर्थिक सहायता दी जाएगी, जो इंटर्नशिप की अवधि समाप्ति तक या एक वर्ष या जो भी कम हो तक देय होगी। यह सहायता किसी भी दशा में एक वर्ष से अधिक की अवधि के लिए नहीं होगी। Polytechnic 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 diploma, ITI, paramedical पाठ्यक्रम, नर्सिंग, होटल मैनेजमेंट, टूरिज्म, प्रधानमंत्री एवं मुख्यमंत्री कौशल विकास आदि में शासकीय संस्थाओं में दी जाने वाली व्यवसायिक प्रशिक्षण संबंधित विभाग के द्वारा निःशुल्क दिए जाएंगे। और आप देखेंगे कि व्यवसायिक प्रशिक्षण की अवधि के दौरान पाँच हजार रुपये प्रति माह की आर्थिक सहायता दी जाएगी, जो व्यवसायिक प्रशिक्षण की अवधि समाप्ति तक या फिर दो वर्ष जो भी कम हो हो तक देय होगी, किंतु किसी भी दशा में दो वर्ष से अधिक की अवधि के लिए नहीं होगी। नीट, जेई या क्लेट में प्रवेश परीक्षाओं के आधार पर किसी शासकीय या अशासकीय संस्थाओं में प्रवेश करने वाले केयर लीवर्स को अध्ययन अवधि के दौरान पाँच हजार रुपये की आर्थिक सहायता प्रति माह यानी कि हर महीने दी जाएगी। और पाठ्यक्रम अवधि तक फीस नियामक आयोग द्वारा निर्धारित फीस राज्य शासन द्वारा वहन की जाएगी। इससे आप देखिए उन्हें पढ़ सकें एक तरह से। केयर लीवर्स की श्रेणी का निर्धारण और प्रत्येक श्रेणी में अध्ययन अवधि के दौरान दी जाने वाली दी जा रही आर्थिक सहायता का निर्धारण मुख्य सचिव की अध्यक्षता में गठित राज्य स्तरीय समिति द्वारा किया जाएगा। और स्पॉन्सरशिप मध्य प्रदेश के स्थानीय निवासी परिवार के 18 वर्ष से कम उम्र के उन बच्चों के लिए है जिनके माता पिता की मृत्यु हो चुकी है, वह रिश्तेदार अथवा संरक्षक की देखरेख में रह रहे हों और जो मुख्यमंत्री कोविड नाइन्टीन बाल सेवा योजना की पात्रता में नहीं आते हैं, ऐसे बच्चे योजना में पात्र नहीं है। बहुत सारे बच्चे होते हैं जो आप देखते हैं जिनके माँ बाप नहीं होते हैं। इन स्पॉन्सरशिप के तहत पात्र पाए गए प्रत्येक बच्चे को चार हजार रुपये प्रति माह की सहायता न्यूनतम एक वर्ष के लिए दी जाएगी। यह राशि बच्चे और रिश्तेदार अथवा संरक्षक के संयुक्त खाते में जमा की जाएगी। बालक अथवा परिवार की आर्थिक समृद्धता में सुधार न होने की स्थिति में न्यूनतम एक वर्ष की अवधि में बुद्धि की वृद्धि की जाएगी और किंतु किसी भी स्थिति में अधिकतम 18 वर्ष की आयु के बाद राशि देय नहीं होगी। प्रत्येक बच्चे का आयुष्मान कार्ड भी स्वास्थ्य विभाग द्वारा बनाया जाएगा। और योजना के सभी आवेदक बाल आशीर्वाद portal W W W dot S C P S dot M P dot G O V dot in पर प्राप्त किए जा सकेंगे। आवेदन की प्रक्रिया निःशुल्क होगी, फ्री होगी। योजना का लाभ लेने के लिए जिला कार्यक्रम अधिकारी और जिला बाल संरक्षण अधिकारी से संपर्क किया जा सकता है और समस्त लाभ पोर्टल से दिए जाएंगे। तो इस तरह की योजना के बारे में आपको मालूम रहता है तो आप बता दिया करिएगा लोगों को, जिससे फायदा मिल सके। ये 15 सितंबर 2022 को मध्य प्रदेश विधानसभा में पंचानवे करोड़ रुपए का प्रथम अनुपूरक अनुमान 2022-23 पारित किया गया। राजस्व मद में आप देखें छह हजार एक सौ पचासी दशमलव छियालीस करोड़ रुपए, पूंजीगत मद में आप देखें तीन हजार पाँच सौ निन्यानवे दशमलव उनचास करोड़ रुपए का प्रावधान किया गया है। और इस अनुपूरक अनुमान से अधोसंरचनात्मक विकास के कामों में तेजी आएगी और महत्वपूर्ण कार्यों के लिए किए गए प्रमुख प्रावधान निम्नानुसार हैं। आंगनबाड़ी सेवाओं हेतु एक हजार तीन करोड़ रुपए और प्रधानमंत्री मातृ वंदना योजना हेतु चवालीस करोड़ रुपए हैं। और नर्मदा घाटी विकास विकास विभाग अंतर्गत विभिन्न सिंचाई योजनाएं परियोजनाओं के लिए 931 करोड़ रुपए, जल संसाधन विभाग की विभिन्न सिंचाई योजनाओं, नहरें, बांध से संबंधित निर्माण कार्य हेतु 608 करोड़ रुपए और मुख्यमंत्री शहरी अधोसंरचना विकास योजना चतुर्थ चरण हेतु 400 करोड़ रुपए है। और न्यूनतम आवश्यकता कार्यक्रम ग्रामीण सड़कों सहित मध्य प्रदेश सड़क विकास कार्यक्रम योजना मुख्य जिला मार्गों और तथा अन्य नवी, नवीनीकरण, उन्नतिकरण, डामरीकरण, बेहद पुलों के निर्माण योजना अनुरक्षण और मरम्मत, साधारण मरम्मत योजना हेतु कुल 1100 करोड़ रुपए हैं। ग्रामीण नल जल प्रदाय योजनाओं के संधारण के लिए एक सौ इक्यावन करोड़ रुपए और कक्षा ग्यारहवीं, बारहवीं और एवं महाविद्यालय छात्रवृत्ति हेतु छह सौ छह छह सौ छियासठ करोड़ रुपए, राज्य छात्रवृत्ति कक्षा नौवीं और दसवीं हेतु संतावन करोड़ रुपए, पोस्ट मैट्रिक छात्रवृत्तियां महाविद्यालय एवं अन्य हेतु पचास करोड़ रुपए, अनुसूचित जाति अनुसूचित जनजाति के विद्यार्थियों को आवास सहायता हेतु दो सौ चौरासी करोड़ रुपए, छात्रों के लिए पुस्तकें, स्टेशनरी आदि की प्रदाय योजना हेतु इकतालीस करोड़ रुपए और मुख्यमंत्री मेधावी विद्यार्थी योजना हेतु अठहत्तर करोड़ रुपए की बात हो रही है। अटल गृह ज्योति योजना हेतु 750 करोड़ रुपए, अटल कृषि ज्योति योजना हेतु 750 करोड़ रुपए, मुख्यमंत्री पुलिस आवास हेतु हुडको से लिए गए ऋण के एक मुश्त भुगतान हेतु 280 करोड़ रुपए, अनुसूचित जाति जनजाति के थानों की स्थापना हेतु नव उनसठ करोड़ रुपए, विशेष केंद्रीय सहायता अंतरिक्त अंतर्गत बालाघाट जिले को, को सहायता हेतु 20 करोड़ रुपए, ऋण माफी योजना के पास डिफॉल्टर के कृषकों की ब्याज माफी समाधान योजना हेतु 350 करोड़ रुपए, जिला माइनिंग फंड योजना के लिए 300 करोड़ रुपए देने की बात हो रही है। मुख्यमंत्री जन कल्याण संबल योजना के लिए 300 करोड़, मध्य प्रदेश विधानसभा निर्वाचन क्षेत्र विकास योजना हेतु 150 करोड़ रुपए और विधायक स्वेच्छा अनुदान निधि से आर्थिक सहायता हेतु इक्यासी करोड़ रुपए, महिला स्व सहायता समूह को अतिरिक्त ब्याज अनुदान योजना 2018 हेतु चौरासी करोड़ रुपए की बात हो रही है। और परि परिसमापक की परिसंपत्तियों से प्राप्त राजस्व भुगतान योजना हेतु 60 करोड़ रुपए और लोक परिसंपत्ति प्रबंधन जिला प्रोत्साहन योजना हेतु 50 करोड़ रुपए और नवीन चिकित्सा महाविद्यालयों की स्थापना और चिकित्सा महाविद्यालय एवं समृद्ध चिकित्सालयों के लिए 100 करोड़ रुपए, पॉक्सो एक्ट के अंतर्गत फास्ट ट्रैक कोर्ट की स्थापना और विशेष न्यायालयों की स्थापना हेतु 85 करोड़ रुपए, दीनदयाल अंत्योदय मिशन को आर्थिक सहायता, मुख्यमंत्री कन्या विवाह सहायता योजना हेतु 50 करोड़ रुपए, मुख्यमंत्री विवेकाधीन अनुदान हेतु 40 करोड़ रुपए और प्राथमिक कृषि साख सहकारी संस्थाओं का कंप्यूटरीकरण योजना हेतु 38 करोड़ रुपए की बात की गई है। कितने? 38 करोड़ रुपए की। तो ये भी याद रखिएगा। अगली खबर है आपकी, देखिए ये 17 सितंबर 2022 को मध्य प्रदेश के मध्य प्रदेश राज्य उपभोक्ता विवाद तोषण आयोग की रजिस्ट्रार अलका श्रीवास्तव ने बताया कि आयोग के अध्यक्ष न्यायमूर्ति शांतनु शांतनु एस केमकर ने के मार्गदर्शन में 12 नवंबर 2022 को महा उपभोक्ता लोक अदालत का आयोजन जिला स्तर पर सभी उपभोक्ता अदालतों में किया जाएगा। उपभोक्ता संबंधी मामलों के त्वरित निराकरण के लिए 12 नवंबर को महा उपभोक्ता लोक अदालत का आयोजन किया जा रहा है। और अलका श्रीवास्तव ने बताया कि राज्य आयोग और प्रदेश के जिला उपभोक्ता आयोगों में विचाराधीन बैंकिंग, बीमा, विद्युत, चिकित्सा, टेलीफोन, कृषि, ऑटोमोबाइल्स, हाउसिंग, एयरलाइंस, रेलवे सहित विभिन्न सेवाओं, वस्तुओं से संबंधित प्रकरणों के निराकरण की कार्रवाई महा उपभोक्ता लोक अदालत के माध्यम से की जाएगी। और याद रहे, राज्य उपभोक्ता आयोग और जिला उपभोक्ता आयोगों में 17 सितंबर 2022 को आयोजित बेहद लोक अदालत स्थगित कर दी गई। उपभोक्ता संबंधी मामलों के त्वरित निराकरण के लिए 12 नवंबर को महा उपभोक्ता लोक अदालत का आयोजन किया जा रहा है। तो ये भी आपको देखने को मिलेगा। अगली खबर है 19 सितंबर 2022 को मध्य प्रदेश विज्ञान प्रौद्योगिकी परिषद की कार्य समिति की इकसठवीं बैठक में तय किया गया है कि विज्ञान के प्रसार में अग्नि और प्राचीन उज्जैन नगर में देश के पहले साइंटिस्ट मेमोरियल की स्थापना की गई है। और कार्य समिति की इकसठवीं बैठक की अध्यक्षता करते हुए विज्ञान एवं प्रौद्योगिकी मंत्री ओम प्रकाश सकलेचा ने कहा कि प्रदेश की विज्ञान एवं प्रौद्योगिकी नीति शीघ्र ही घोषित की जाएगी और विज्ञान पर्यटन को बढ़ावा देने देते हुए साइंस सिटी और संभाग स्तर पर रीजनल साइंस सेंटर के निर्माण पर फोकस किया जाएगा। और परिषद के महानिदेशक ने बताया कि देश में साइंस मेमोरियल तो है, लेकिन उज्जैन के तारामंडल में साइंटिस्ट मेमोरियल बनाने का यह पहला प्रकरण है। युवा विज्ञानियों की एक प्रयोगशाला में इस तरह का प्रस्ताव आया है और परिषद में प्रस्ताव पर तत्काल कार्य प्रारंभ करने की सहमति दी है। और इसी तरह विज्ञान और प्रौद्योगिकी को बढ़ावा देने के लिए विज्ञान पर्यटन विकसित करने पर भी चर्चा की गई है। जबलपुर उज्जैन में बनने वाले रीजनल साइंस सेंटर के कार्यों के अनुमोदन के दौरान तय किया गया है कि हर 300 किलोमीटर पर साइंस सेंटर और संभाग स्तर पर रीजनल साइंस सेंटर बनाया, बनाए जाएंगे। और बैठक में निर्णय लिया गया है कि प्रदेश के सभी जिलों में ड्रोन ट्रेनिंग के इंतजाम किए जाएं और सभी जिलों में आप देखिए एक जैसी ट्रेनिंग के स्थान पर ड्रोन की अलग अलग तकनीकों का तकनीक का प्रशिक्षण दिया जाए और प्रदेश के जिलों को ड्रोन ट्रेनिंग के लिए प्रारंभिक तौर पर आप देखें दस दस लाख रुपए उपलब्ध कराए गए। और मंत्री सकलेचा ने जिलों के डिजिटल एटलस बनाने की कार्य योजना की समीक्षा कर निर्देश दिए कि मध्य प्रदेश के एटलस में जिले की महत्वपूर्ण प्रोडक्ट और प्रोजेक्ट को शामिल करें और इससे दुनिया से कोई भी यह जान सके कि उत्पाद की कहाँ उपलब्धता है, किस उत्पाद की। उन्होंने इस कार्य में कॉलेज के विज्ञान विज्ञान विद्यार्थियों का सहयोग लेने, उन्हें प्रोत्साहन करने के लिए पुरस्कृत करने का निर्देश भी दिया, पुरस्कार देने का। मंत्री ने कहा है कि देश के ख्याति लब्ध पंद्रह से बीस वैज्ञानिक और विशेषज्ञों का एक सलाहकार बोर्ड भी बनाया जाए और यह बोर्ड हर दो माह में रिसर्च और तकनीकी आधारित ज्ञान को साझा करेगा, जो प्रदेश में विज्ञान गतिविधियों के प्रसार में सहायक होगा। और उन्होंने कहा है कि युवा और नव उद्यमियों को विज्ञान और तकनीकी का लाभ सुनिश्चित करने के लिए माह में दो बार सेमिनार और वेबिनार किए जाएंगे। और समिति में तय किया गया है कि बांस, केला और नारियल से फाइबर बनाने की तकनीक पर काम किया जाएगा और परंपरागत फर्नीचर के स्थान पर मानव की जरूरत के अनुमान से फर्नीचर उत्पादन में वैज्ञानिक और तकनीकी तकनीक आधारित बदलाव लाए जाएंगे। और साथ ही हेल्थ डाटाबेस तैयार करने पर भी परिषद कार्य करेगी और जिससे स्वास्थ्य बीमा पर होने वाले व्यय को पचास प्रतिशत तक कम किया जा सके। और परिषद द्वारा हर वर्ष युवा विज्ञानियों को दी जाने वाली कनिष्ठ और वरिष्ठ स्तर की शोध अध्य अध्येतावृत्ति को बढ़ाने के प्रस्ताव को मंजूरी दी है और इसमें क्रमशः आप देखिए पाँच और दस हजार रुपये की वृद्धि की गई है। और आप देखेंगे कि कार्य समिति में विज्ञान प्रौद्योगिकी के विभिन्न नवीन आयामों से सतत रूप से सभी विभागों और मंत्रियों को अवगत कराने के प्रस्ताव पर सहमति दी गई है। यह भी तय किया गया है कि सभी विभागों की संरचना के दृष्टिगत अलग अलग मॉड्यूल बनाए जाएं। और बैठक में परिषद में कार्यरत परियोजना अमले की फेलोशिप में वृद्धि करने के प्रस्ताव को मंजूरी दी गई है। और संभाग जिला स्तर पर विज्ञान फिलो फिल्मों के विकास और निर्माण के साथ ही विज्ञान फिल्म फेस्टिवल किए जाने पर भी निर्णय लिया गया है। तो ये भी आपको देखने को मिलेगा। अगली खबर आप देखेंगे बीस सितंबर 2022 को मुख्यमंत्री शिवराज सिंह चौहान की अध्यक्षता में हुई मंत्रिपरिषद की बैठक में मुख्यमंत्री मेधावी विद्यार्थी योजना में संशोधन की स्वीकृति देने के साथ ही कई अन्य महत्वपूर्ण निर्णय लिए गए हैं। और संशोधन के अनुसार ऐसे विद्यार्थियों को जिन्हें रोज योजना में एक बार लाभ प्राप्त हो जाने के बाद और आय की सीमा छह लाख रुपए से अधिक होने पर पाठ्यक्रम के पूरे होने तक योजना के लाभ की पात्रता होगी। साथ ही लेटरल एंट्री के माध्यम से इंजीनियरिंग और फार्मेसी पाठ्यक्रम के द्वितीय वर्ष में प्रवेश की केंद्रीकृत कॉमन मेरिट सूची में प्रथम पंद्रह प्रतिशत स्थान में प्राप्त करने वाले विद्यार्थी और एवं दसवीं बारहवीं की परीक्षा माध्यमिक शिक्षा मॉडल मंडल से सत्तर प्रतिशत या सीबीएसई आईसीएस की परीक्षा पचासी प्रतिशत के साथ उत्तीर्ण विद्यार्थी यदि आदेश में शामिल संस्थाओं के इंजीनियरिंग एवं फार्मेसी पाठ्यक्रमों में प्रवेश लेते हैं तो ऐसे विद्यार्थी योजना के लिए पात्र होंगे और ऐसे विद्यार्थियों को इंजीनियरिंग पाठ्यक्रम में प्रवेश के लिए जेईई मेंस रैंक की बाध्यता नहीं होगी।
और आप देखिए मंत्रालय ने जिला दतिया में motor driving training and research institute की स्थापना और संचालन की स्वीकृति दी है। मंत्रिपरिषद ने शासकीय सेवकों और पेंशनों को सातवें वेतन में देय महंगाई भत्ता और राहत की दर में एक अगस्त 2022 भुगतान माह सितंबर 2022 से तीन प्रतिशत की वृद्धि का की जाकर चौंतीस प्रतिशत करने और राज्य शासन के छठवें वेतनमान में कार्यरत शासकीय सेवकों और राज्य शासन के उपक्रम निगम मंडल अनुदान प्राप्त संस्थाओं के साथ के राज्य शासन में, में प्रतिनियुक्त पर कार्यरत चौथे और पांचवें वेतन में अनुपातिक आधार पर महंगाई भत्ते में वृद्धि का 18 अगस्त 2022 को जारी आदेश का अनुसमर्थन किया है। और मध्य प्रदेश पुनर्गठन अधिनियम 2000 की धारा उनचास में पेंशनों परिवार पेंशनों को महंगाई राहत में वृद्धि के फलस्वरूप व्यय भार मध्य प्रदेश शासन और छत्तीसगढ़ शासन द्वारा नियत अनुपात में वहन किया जाता है। और छत्तीसगढ़ शासन की सहमति प्राप्त करने के बाद महंगाई राहत का आदेश जारी करने के लिए वित्त विभाग को अधिकृत किया गया है। और कर्मचारी को देय महंगाई भत्ता में तीन प्रतिशत की वृद्धि किए जाने पर इस वित्तीय वर्ष में 625 करोड़ रुपए की अतिरिक्त अनुमानित व्यय भार संभावित है। और पेंशन और परिवार पेंशनों को छत्तीसगढ़ शासन से सहमति प्राप्त होने की स्थिति में महंगाई राहत में तीन प्रतिशत की वृद्धि किए जाने पर इस वित्तीय वर्ष में 304 करोड़ रुपए का अतिरिक्त अनुमानित व्यय संभावित भार संभावित है। और मंत्रिपरिषद द्वारा मध्य प्रदेश राज्य इलेक्ट्रॉनिक्स विकास निगम द्वारा संचालित योजनाओं के त्वरित क्रियान्वयन के लिए मानव संसाधन की भर्ती प्रक्रिया में गति लाने और नई तकनीकों में दक्ष आईटी विशेषज्ञों की सुगम उपलब्धता की दृष्टिगत निर्णय लिया गया है। और मध्य प्रदेश राज्य इलेक्ट्रॉनिक्स विकास निगम के अंतर्गत संचालित परियोजनाओं में स्वीकृत पद परिवर्तित करते हुए संविदा अथवा आउटसोर्स से सेवाएं ली जा सकेंगी। तो ये भी आपको देखने को मिलेगा। अगली खबर की तरफ चलते हैं। 20 सितंबर 2022 को मध्य प्रदेश के मुख्यमंत्री शिवराज सिंह चौहान ने मध्य प्रदेश विद्युत वितरण कंपनी भोपाल को एसपीएसयू श्रेणी में पूरे प्रदेश में सबसे अधिक शिक्षकों को शिक्षुकता प्रशिक्षण देने के लिए मोस्ट प्रोमिनेंट इंडस्ट्री का अवार्ड दिया है। कुशाभाऊ ठाकरे अंतर्राष्ट्रीय कन्वेंशन सेंटर मिंटो हॉल भोपाल में आयोजित आईटीआई उत्तीर्ण प्रशिक्षणार्थियों के प्रथम दीक्षांत समारोह में मुख्यमंत्री के हाथों मध्य प्रदेश क्षेत्र विद्युत वितरण कंपनी के मुख्य महाप्रबंधक दिलीप कुमार कापसे ने यह अवार्ड प्राप्त किया है। और मध्य प्रदेश विद्युत वितरण कंपनी के power distribution centre training centre द्वारा केंद्र सरकार की राष्ट्रीय भिक्षुता प्रोत्साहन योजना के अंतर्गत मध्य प्रदेश राज्य में सर्वाधिक नौ सौ तिहत्तर ट्रेड भिक्षुओं को इलेक्ट्रीशियन, इलेक्ट्रॉनिक्स मैकेनिक, कोपा, स्टेनो अंग्रेजी, स्टेनो हिंदी जैसे विषयों में कंपनी के अंतर्गत विभिन्न वृत्तों में एक वर्षीय प्रशिक्षण दिया गया है। ये भी देखने को मिलेगा। और आगे आप देखेंगे 20 सितंबर 2022 की घटना है। मध्य प्रदेश जनसंपर्क विभाग द्वारा बताया गया कि प्रधानमंत्री आदर्श ग्राम योजना में मध्य प्रदेश के दस सौ चौहत्तर अनुसूचित जाति बहुल ग्राम का चयन किया गया है।
और 2021-22 में योजना के श्रेष्ठ क्रियान्वयन के लिए राष्ट्रीय स्तर पर प्रदेश के तीन जिलों का चयन किया गया है, जिसमें गुना जिला द्वितीय और सीहोर तृतीय जिला तृतीय स्थान पर है। और अनुसूचित जाति बहुल ग्रामों के समेकित विकास के लिए केंद्र सरकार द्वारा प्रधानमंत्री आदर्श ग्राम योजना संचालित की जा रही है। योजना में 500 या उससे अधिक आबादी वाले ऐसे गांव का चयन किया गया जिनकी 50% से अधिक आबादी अनुसूचित जाति है। आदर्श ग्रामों में ग्रामवासियों को शासन की विभिन्न हितग्राही मूलक योजनाओं का अधिकाधिक लाभ पहुंचाया जाएगा और साथ ही विभिन्न शासकीय योजनाओं में सभी व्यक्तियों के आधार कार्ड बनाना, पात्र व्यक्तियों को निराश्रित, वृद्धावस्था और विकलांग पेंशन योजना का लाभ दिलाना, शत प्रतिशत बच्चों का आंगनबाड़ी और शालाओं में प्रवेश कराना, पात्रता अनुसार सभी विद्यार्थियों को छात्रवृत्ति प्रदान कराना, प्रत्येक घर में शौचालय की व्यवस्था, पात्र परिवारों को उज्ज्वला गैस योजना का लाभ प्रदान करना और प्रत्येक घर में विद्युत कनेक्शन उपलब्ध कराया जाना आदि शामिल है। और प्रधानमंत्री आदर्श ग्राम योजना में चयनित ग्रामों की अधिसंरचना संरचना विकास के लिए बेहद स्तर पर कार्य किया जाएगा और इसमें ग्राम ग्राम में शाला भवन, आंगनबाड़ी भवन, आंतरिक सड़क निर्माण, नाली निर्माण, पेयजल व्यवस्था, स्ट्रीट लाइट, ठोस एवं तरल अपशिष्ट पदार्थों के निराकरण की समुचित व्यवस्था भी शामिल है। और केंद्र सरकार द्वारा प्रत्येक ग्राम में गांव में अधोसंरचना विकास के लिए गैप फिलिंग करने के लिए आप देखिए 20 लाख रुपए की सहायता राशि दी जाएगी। और साथ ही राज्य की विभिन्न योजनाओं के साथ सामंजस्य कर ग्राम में अधोसंरचना विकास के लिए कार्य किए जाएंगे। और देश में प्रधानमंत्री आदर्श ग्राम योजना के क्रियान्वयन मध्य प्रदेश प्रारंभ से ही शीर्ष पर बना हुआ है और वर्तमान में दस सौ चौहत्तर ग्राम के संदर्भ में पाँच लाख तिरपन हजार एक सौ आठ व्यक्तियों को पात्रता अनुसार लाभान्वित किया जा चुका है, यानी कि इसका लाभ ले चुके हैं। कहने का मतलब सीधा सा है। अगली खबर आप देखें 20 सितंबर 2022 को मध्य प्रदेश के परिवहन राजस्व मंत्री ए गोविंद सिंह राजपूत ने बताया कि प्रदेश के 10 संभागीय मुख्यालयों पर लगभग 150 करोड़ रुपए की लागत से कमर्शियल वाहनों की फिटनेस के लिए ऑटोमोटिव व्हीकल फिटनेस सेंटर की स्थापना स्थापना किया जाना प्रस्तावित है। परिवहन राजस्व मंत्री गोविंद सिंह राजपूत ने बताया कि सेंटर्स सेंटर्स की स्थापना से फिटनेस प्रमाण पत्र देने के पूर्व वाहनों की फिजिकल चेकिंग एक ही स्थान पर हो जाएगी और वर्तमान में वाहनों का फिटनेस मैनु, मैनुअली किया जा रहा है। और याद रहे, वाहन दुर्घटना पर अंकुश लगाने के उद्देश्य से केंद्र सरकार द्वारा सभी राज्यों में ऑटोमेटिव मोटर फिटनेस सेंटर की स्थापना के निर्देश दिए गए हैं। एक सेंटर की स्थापना पर लगभग पंद्रह करोड़ रुपए का व्यय होगा। एक सेंटर की स्थापना से एक साल में लगभग चालीस हजार वाहनों की फिटनेस एवं जांच की जा सकेगी। और फिटनेस सेंटर में वाहन की चेकिंग के दौरान pollution, oil leakage, brake lights, wheel alignment, speed governor आदि मशीनों से जांच के बाद ही फिटनेस प्रमाण पत्र दिया जाएगा, यानी कि फिट है आपका वाहन। अगली खबर आप देखेंगे 20 सितंबर 2022 को मध्य प्रदेश के पैरा स्विमर सत्येंद्र सिंह लोहिया आयरलैंड में नॉर्थ चैनल पार करने वाले एशिया के पहले पैरा स्विमर बन गए हैं। सत्येंद्र सिंह ने 36 किलोमीटर के नॉर्थ चैनल को 14 घंटे उनतालीस मिनट में पार कर विश्व रिकॉर्ड बनाया है। पैरा यानी कि आप देखिए विकलांग है, ठीक है।
अंतर्राष्ट्रीय दिव्यांग पैरा स्विमर सत्येंद्र सिंह लोहिया ने पूर्व में इंग्लिश और कैटलीना चैनल को पार करके विश्व रिकॉर्ड बनाया है। ऐसा करने वाले एशिया के पहले अंतर्राष्ट्रीय दिव्यांग पैरा स्विमर बने हैं। अब नॉर्थ चैनल पार करने वाले पहले एशियाई दिव्यांग तैराक भी बन गए। सत्येंद्र ने नॉर्थ आयरलैंड में समयानुसार सुबह छः इकतीस बजे और भारतीय समयानुसार ग्यारह बजे नॉर्थ चैनल समुद्र में तैराकी शुरू की थी। यह नॉर्थ चैनल नॉर्दर्न लैंड के डॉनगढ़ी और पोर्ट पेटियट स्कॉटलैंड के बीच में 36 किलोमीटर की दूरी की तैराकी है। इस चैनल की खासियत है कि ये विश्व के सभी चैनलों में सबसे ठंडा चैनल है। इसका तापमान 12 डिग्री सेंटीमीटर के लगभग है। और अंतर्राष्ट्रीय पैरा स्विमर सत्येंद्र सिंह लोहिया ने लोहिया ने 24 जून 2018 को 12 घंटे 24 मिनट में उनचास किलोमीटर लंबे इंग्लिश चैनल को पार किया था। इसके लिए इनका नाम एशियाई लिम्बा बुक ऑफ रिकॉर्ड में दर्ज है। अमेरिका में 18 अगस्त 2019 को उन्होंने 11 घंटे 34 मिनट में 42 किलोमीटर लंबे कैटलीना चैनल को पार किया। और ये आप देखेंगे सत्येंद्र सिंह ने सात नेशनल पैरा पैरा की पैरा तैराकी चैंपियनशिप में भाग लेकर देश के लिए 24 पदक हासिल किए। और मध्य प्रदेश सरकार ने 2014 चौदह में उन्हें सर्वोच्च खेल सम्मान विक्रम अवार्ड से सम्मानित किया था। इसके बाद 3 दिसंबर 2019 को उपराष्ट्रपति द्वारा सर्वश्रेष्ठ दिव्यांग खिलाड़ी का राष्ट्रीय अवार्ड भी मिला है। सत्येंद्र सिंह लोहिया को पीएम नरेंद्र मोदी भी सम्मानित कर चुके हैं, तो ये भी देखने को मिलेगा। अगली खबर है, हाल ही में स्वच्छ भारत मिशन में उत्कृष्ट कार्य के लिए मध्य प्रदेश को कई पुरस्कारों के लिए चुना गया है। राष्ट्रपति द्वारा 2 अक्टूबर को विज्ञान भवन दिल्ली में होने वाले स्वच्छ भारत दिवस पर यह पुरस्कार मध्य प्रदेश के दल को प्रदान किए जाएंगे। स्वच्छ भारत मिशन में स्वच्छ सर्वेक्षण ग्रामीण वर्ष 2022 में वेस्ट जोन में उत्कृष्ट कार्य करने वाले राज्यों में मध्य प्रदेश को प्रथम स्थान, उत्कृष्ट कार्य करने वाले जिलों में भोपाल को प्रथम, इंदौर को तृतीय स्थान मिला है। इसी प्रकार सुजलाम अभियान एक में श्रेष्ठ कार्य के लिए मध्य प्रदेश को प्रथम, सुजलाम अभियान टू में मध्य प्रदेश को चतुर्थ पुरस्कार दिया गया है। तो इस पुरस्कारों से भी क्वेश्चंस पूछे जाते हैं आपकी परीक्षा में। अगली खबर है आपकी, 22 सितंबर 2022 को मध्य प्रदेश के गृह मंत्री नरोत्तम मिश्रा ने मुख्यमंत्री जन सेवा अभियान में आयोजित लाडली लक्ष्मी सम्मेलन में सैंतालीस कितनी 47 बेटियों को सम्मानित किया है। और लाडली लक्ष्मी सम्मेलन में 11 बालिकाओं को लाडली लक्ष्मी प्रमाण पत्र और 25 परिवारों को एकल बेटी परिवार सम्मान और 13 बालिकाओं को जिम्नास्टिक में राज्य स्तरीय गोल्ड मेडल और अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर ताइक्वांडो में मेडल, गोला फेंक में gold medal, aerobics national player gold medal, national karate championship all India karate में गोल्ड मेडल, योग में गोल्ड मेडल इत्यादि उत्कृष्ट उपलब्धियों के लिए सम्मान। 3 बालिकाओं को मुख्यमंत्री बाल आशीर्वाद योजना का लाभ और तीन पांच युवतियों को पिंक लाइसेंस प्रदान किए गए हैं।
और सम्मेलन में गृह मंत्री ने कहा है कि विभिन्न योजनाओं के लाभों से वंचित रह गई रह गए हितग्राहियों को पात्रता अनुसार लाभ प्रदान किया जाएगा और इन्हें केंद्र और राज्य सरकार की तैंतीस परसेंट तैंतीस जन कल्याणकारी योजनाओं से लाभान्वित करने के लिए प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के जन्मदिन यानी कि सत्रह सितंबर से इकतीस अक्टूबर पैंतालीस दिन तक मुख्यमंत्री जन सेवा अभियान चलाया जा रहा है। और मुख्यमंत्री जन सेवा अभियान से प्रत्येक जरूरतमंद पात्र व्यक्ति को योजनाओं से लाभान्वित करने का संकल्प लिया गया है और अभियान में संकल्प पूर्ति के लिए घर घर पहुंचकर लोगों से जानकारी लेकर लाभान्वित करने पर महती कार्य किया जा रहा है। और गृह मंत्री डॉक्टर नरोत्तम मिश्रा ने कहा है कि लाडली लक्ष्मी योजना के सकारात्मक परिणाम आ रहे हैं और बालिकाओं के प्रति न केवल लोगों की सोच में बदलाव आया है बल्कि लिंगानुपात में भी उत्तरोत्तर सुधार हुआ है। क्या है? सुधार हुआ है। लाडली लक्ष्मी योजना के क्रियान्वयन में इंदौर प्रदेश में अव्वल नंबर पर है और इंदौर में एक लाख इक्यासी हजार बालिकाओं को लाडली लक्ष्मी योजना का लाभ मिल रहा है। और जल संसाधन मंत्री तुलसीराम सिलावट सिलावट ने कहा है कि पूरे देश में मध्य प्रदेश की लाडली लक्ष्मी योजना का अनुसरण कर रहा है और 2007 से प्रारंभ हुई इस योजना से 43 लाख बालिकाएं लाभान्वित हो रही हैं। कितनी? 43। अगली खबर की तरफ चलते हैं अब। ये आप देखें 23 सितंबर 2022 को मध्य प्रदेश के चिकित्सा शिक्षा मंत्री विश्वास कैलाश सारंग ने राजधानी भोपाल के हमदिया हमीदिया अस्पताल के नए भवन में आईवीएफ सेंटर शुरू किए किए जाने की घोषणा की है। और मंत्री ने हमीदिया अस्पताल के निरीक्षण के बाद कहा है कि हमीदिया अस्पताल में स्थानांतरित किए गए सुल्तानिया अस्पताल की प्रसूति और स्त्री रोग विभाग में आईवीएफ सेंटर शुरू किया जाएगा और इस सेंटर के माध्यम से प्रत्येक के गरीब के गरीब निसंतान दंपतियों को लाभ मिल सकेगा। उन्होंने कहा है कि मध्य प्रदेश के शासकीय चिकित्सा इंफ्रास्ट्रक्चर में पहली बार ऐसा कदम उठाया जा रहा है और आईवीएफ सेंटर के लिए बजट का प्रावधान कर स्थानों स्थान का चिन्हांकन कर दिया गया है। सेंटर की स्थापना में लगभग चार माह का समय लगेगा। और आप देखिए मंत्री ने कहा है कि हमीदिया अस्पताल में लगभग 2000 फीट की जगह फीट की जगह में आईवीएफ लैब बनाई जाएगी। इसके लिए चिकित्सकों, नर्सिंग और पैरामेडिकल स्टाफ को अलग से प्रशिक्षण दिया जाएगा। इससे सेंटर पर आने वाले गरीब निसंतान दंपतियों का उचित उपचार सुनिश्चित हो सकेगा। और मंत्री ने कहा है कि आईवीएफ की प्रक्रिया में लाखों का व्यय होता है और ऐसे में प्रदेश के गरीब दंपति जो संतान सुख से वंचित होते हैं उन्हें हमीदिया अस्पताल में आईवीएफ के जरिए जल्द ही लाभ मिल पाएगा। और इसके लिए आईवीएफ लैब में शोध के साथ इलाज भी किया जाएगा। ऐसी महिलाएं जो मां नहीं बन पा रही हैं वे कम खर्च में जांच कराकर इस सुविधा का लाभ भी ले सकती हैं, तो ये भी देखने को मिलेगा। अगली खबर की तरफ चलते हैं। 25 सितंबर 2022 को केंद्रीय कृषि एवं किसान कल्याण मंत्री नरेंद्र सिंह तोमर ने मुरैना में राष्ट्रीय बीज निगम एनएससी के जैविक बीज फार्म का शिलान्यास किया है। इसके प्रारंभ होने पर मध्य प्रदेश के किसानों को तिलहन के नए जैविक बीज उपलब्ध होंगे।
और केंद्रीय मंत्री ने बताया कि केंद्र सरकार ने मुरैना में जैविक बीजों के उत्पादन के लिए बीहड़ क्षेत्र में क्षेत्र में भूमि सुधार कर फार्म स्थापित करने का निर्णय लिया है। और इसके लिए मध्य प्रदेश सरकार द्वारा केंद्रीय कृषि मंत्रालय को मुरैना के चार चार गांव गडौरा, जखौना, रिठौरा, खुर्द, गुरखा में चौंतीस हेक्टेयर जमीन आवंटित की गई है। और केंद्रीय कृषि मंत्रालय ने मुरैना में जैविक बीजों के उत्पादन के लिए फार्म विकसित करने की जिम्मेदारी एनएसपी को सौंपी है। और इस फार्म में से किसान आधुनिक पद्धतियों से अवगत होंगे और उच्च उन्हें उच्च गुणवत्ता वाले बीज भी मिलेंगे। मुरैना में रिवाइंस क्षेत्र में बीज उत्पादन से भूमि में सुधार होगा और भूमि उपजाऊ होगी। स्थानीय किसान भूमि सुधार से प्रेरित होकर अपने खेतों में भी भूमि सुधार कर नवीनतम वैज्ञानिक पद्धति से बीज उत्पादन कर खेती में काम कम लागत से उच्च आर्थिक लाभ प्राप्त कर सकेंगे। और एनएससी के विशेषज्ञों द्वारा स्थानीय और प्रदेश के किसानों को ट्रेनिंग के जरिए नवीनतम बीज उत्पादन तकनीक सिखाई जाएगी। स्थानीय श्रमिकों को फार्म में भूमि सुधार और बीज उत्पादन से रोजगार प्राप्त होगा और किसानों को नवीनतम एवं आनुवांशिक व भौतिक रूप से शुद्ध जैविक तिलहन बीज प्राप्त होने से अच्छा उत्पादन प्राप्त होगा और जिससे न केवल प्रदेश के कृषकों के सामाजिक आर्थिक स्तर में सुधार होगा बल्कि कृषकों को पोषक सुरक्षा भी प्राप्त होगी। और केंद्रीय कृषि मंत्री ने कहा है कि मुरैना का बीज फार्म किसानों की प्रगति के लिए विज्ञान व अनुसंधान का पूरा उपयोग करेगा और बीज कृषि का आधार व प्रमुख आदान है। और उन्होंने ये भी कहा है कि खेती के लिए अच्छे बीजों का की उपलब्धता से उत्पादकता में वृद्धि और किसानों के लिए उच्च आय के अलावा एग्रो इकोसिस्टम व अर्थव्यवस्था के को समग्र रूप से लाभ भी होता है। क्या होता है? लाभ भी होता है। और केंद्र सरकार राज्य में बीज उपलब्धता सुनिश्चित करने के साथ ही विविध योजनाओं द्वारा बीज वितरण में सहायता करती है। केंद्रीय कृषि मंत्रालय ने फसलों की गुणवत्ता वाले बीज उत्पादन और गुणन बढ़ाने के लिए 2014-15 से बीज और रोपण सामग्री सब मिशन लागू किया है ताकि किसानों को पर्याप्त बीज मिल सके। और बीज संबंधी विभिन्न गतिविधियों के जरिए राज्यों व सार्वजनिक क्षेत्र के बीज संगठनों को बीज गुणवत्ता नियंत्रण को मजबूत किया जा रहा है। और बीते आठ साल में व्यवसायिक खेती के लिए 304 किस्में अधिसूचित की गई हैं। केंद्रीय मंत्री तोमर ने बताया कि पर्यावरण, वन, जलवायु परिवर्तन मंत्रालय ने राष्ट्रीय चंबल वन्य जीव अभ्यारण्य की 207 हेक्टेयर भूमि को डी नोटिफिकेशन करने की अनुशंसा का बड़ा फैसला किया है। और इस अभ्यारण्य क्षेत्र के राजस्व भूमि होने से रेत की उपलब्धता के कारण स्थानीय स्तर पर रोजगार भी बढ़ेंगे। क्या रोजगार भी बढ़ेंगे? अगली खबर है 26 सितंबर 2022 को मध्य प्रदेश किसान कल्याण कृषि विकास विभाग और national coalition for natural farming की मध्य प्राकृतिक खेती को और बढ़ावा देने के लिए एमओयू पर हस्ताक्षर हुए हैं। एमओयू के तहत किसानों को जागरूक करने में एनसी एनसीएनएफ समान विचारधारा वाली तेईस पार्टनर संस्थाओं के साथ मिलकर प्रदेश की प्राकृतिक खेती को बढ़ावा देने और किसानों को लाभान्वित करने में महत्वपूर्ण भूमिका निभाएगी। और प्राकृतिक खेती के लिए एनसीएनएफ द्वारा नेचर पॉजिटिव पॉजिटिव एग्रीकल्चर एवं नेचर बेस्ड सॉल्यूशन में सहयोग किया जाएगा। इसके अलावा शासन के साथ पॉलिसी और क्रियान्वयन स्तर पर भी सशक्त भागीदारी की जाएगी।
और प्रदेश में प्राकृतिक खेती को बढ़ावा देने के लिए निरंतर कार्य किया जा रहा है। और प्रदेश के चालीस हजार किसानों को प्राकृतिक खेती अपनाने, जैविक उत्पादन, उचित मूल्य प्राप्त करने, जीवामृत, बीजामृत, गोबर की खाद, वर्मी कंपोस्ट, रोगों एवं कीटों की रोकथाम के लिए जैविक कीटनाशक तैयार करने का प्रशिक्षण दिया जा चुका है। और प्राकृतिक खेती के द्वारा लोगों के स्वास्थ्य के बेहतर बनाने और भूमि की उर्वरा शक्ति को बरकरार रखने में मदद मिलेगी। और निरंतर रासायनिक उर्वरकों के प्रयोग से क्षीण हो रही भूमि की उर्वरा शक्ति नष्ट हो रहे कृषि मित्र केंचुए और जन्म ले रही मानव वन्य मानव जन्य बीमारियों की रोकथाम के लिए प्रदेश में प्राकृतिक खेती के क्षेत्र में बेहतर तरीके से कार्य करने के प्रयास भी किए जा रहे हैं। और प्राकृतिक खेती के रकबे को बढ़ाकर खेती की लागत में कमी लाते हुए किसानों की आय में उत्तरोत्तर वृद्धि करने के लिए शासन निरंतर कार्य कर रहा है। क्या कर रहा है? काम कर रहा है। अगली खबर आप देखिए, 26 सितंबर 2022 को केंद्रीय स्वास्थ्य एवं परिवार कल्याण मंत्री मनसुख मांडविया ने नई दिल्ली में आरोग्य मंथन 2022 के कार्यक्रम का के समापन सत्र में मध्य प्रदेश को आयुष्मान भारत निरामय और स्वास्थ्य योजनाओं में सर्वश्रेष्ठ प्रदर्शन करने पर पुरस्कार दिया है। और याद रहे, प्रधानमंत्री जन आरोग्य योजना के चार वर्ष और आयुष्मान भारत डिजिटल मिशन के एक वर्ष पूर्ण होने पर नई दिल्ली में 25 सितंबर और 26 सितंबर को आयोजित दो दिवसीय आरोग्य मंथन कार्यक्रम में प्रधानमंत्री जन आरोग्य योजना में उत्कृष्ट कार्य करने वाले राज्यों को पुरस्कृत किया गया है। और प्रदेश को 2021-22 में आयुष्मान भारत योजना में नवाचार और सर्वोत्तम प्रथाओं को अपनाने पर सर्वश्रेष्ठ प्रदर्शन करने वाले राज्यों के रूप में चुना गया है। राष्ट्रीय स्वास्थ्य प्राधिकरण ने आयुष्मान भारत निरामय और विभिन्न स्वास्थ्य योजनाओं में मध्य प्रदेश द्वारा द्वारा किए गए अनुकरणीय कार्य और प्रगति की सराहना की है। और प्रदेश में आयुष्मान भारत निरामय योजना में उल्लेखनीय प्रगति हुई है और प्रतिदिन चार हजार से अधिक लाभार्थियों को निःशुल्क उपचार दिया जा रहा है और राज्य एंबुलेंस सेवा से योजना के पात्र व्यक्तियों को निःशुल्क परिवहन प्रदान किया जा रहा है। और योजना में लाभार्थी केंद्रित छब्बीस लाइन इनबाउंड और आउटबाउंड कॉल सेंटर स्थापित किए गए हैं। इनबाउंड कॉल सेंटर से लाभार्थियों को योजना के अंतर्गत सूचना प्रदान की जा रही है और समवर्ती समवर्ती लेखा परीक्षा और लाभार्थी फीडबैक लेने के लिए आउटबाउंड कॉल सेंटर स्थापित किया गया है। और पीएमजेएवाई फंड से सरकारी अस्पतालों का सुदृढ़ीकरण किया जा रहा है। और निरामय प्रोत्साहन योजना में पंजीकृत होने वाले प्रत्येक प्रकरण के लिए चिकित्सक और उपचार करने वाले कर्मचारियों को प्रोत्साहन राशि दी जाएगी। रोगी कल्याण समितियों में जमा हुई राशि से अस्पतालों के बुनियादी ढांचे को मजबूत करने का प्रयास किया जा रहा है। और राज्य शासन ने अस्पतालों को इलाज के लिए पर्याप्त पैकेज लागत उपलब्ध कराने हेतु स्वास्थ्य लाभ पैकेज 2.2 कार्यक्रम को अपनाया है। क्या किया है? अपनाया है। अगली खबर आप देखेंगे, 27 सितंबर 2022 को विश्व पर्यटन दिवस पर नई दिल्ली में आयोजित पुरस्कार समारोह में केंद्रीय पर्यटन मंत्रालय ने राष्ट्रीय पर्यटन पुरस्कार 2018-19 के तहत मध्य प्रदेश को आठ विभिन्न श्रेणियों में पुरस्कार दिए हैं।
और इसमें आप देखें civic management of the of a tourist destination in India category A के लिए देश के सबसे स्वच्छ शहर में इंदौर को पुरस्कार मिला है। इस कैटेगरी में प्रदेश को अब तक सात अवार्ड मिल चुके हैं। 2010-11, 11-12 में मांडू और 2012-13 में पचमढ़ी, 2013-14 में महेश्वर, 2016 15-16 में खरगोन, चौदह तेरह चौदह में आप देखिए महेश्वर, पंद्रह सोलह में खरगोन कैटेगरी बी में, और 2016-17 में आप देखिए ओंकारेश्वर कैटेगरी बी में सम्मानित हो चुके हैं। स्वच्छ पर्यटन स्थान वेस्टर्न रीजन श्रेणी में पहली बार पुरस्कार नगर निगम उज्जैन को दिया गया है। Best maintained and disabled friendly monument के लिए शिव मंदिर भोजपुर को अवार्ड दिया गया है। इसके तहत 2017-18 में सांची स्तूप, 2014-15 में अमरकंटक मंदिर और 2013-14 में शिव मंदिर भोजपुर के लिए प्रदेश को यह सम्मान मिल चुका है। मध्य प्रदेश को मिले आठ राष्ट्रीय पर्यटन पुरस्कार इस प्रकार हैं। इसमें आप देखें best airport rest of India के लिए देवी अहिल्याबाई एयरपोर्ट इंदौर को लगातार तीसरी बार सम्मान दिया गया। Excellence in publishing Hindi category के लिए मालवा की भीति चित्र को अवार्ड मिला है। इसके पहले 2015-16 में सिंहस्थ ब्रोसर के लिए यह सम्मान मिला था। Best tourism promotion publicity material के लिए भोपाल ब्रोसर को यह अवार्ड दिया गया। इसके पहले 2017-18 में लोनली प्लेनेट पॉकेट बुक्स और 2010-11 में M P S T D C के कॉर्पोरेट ब्रोसर के लिए सम्मान मिला था। और आप देखेंगे कि best wild life guide western central के लिए पेंच टाइगर रिजर्व के गाइड श्री सुभाष भावरे को अवार्ड मिला है। और 2017-18 में पन्ना से श्री मनोज कुमार द्विवेदी, 2016-17 में पन्ना से राधिका प्रसाद उमरे और 2015-16 में सतपुड़ा से सईब खान को यह अवार्ड मिल चुका है। Incredible India bed and breakfast establishment approved by state government के लिए मंडला जिले के कान्हा नेशनल पार्क स्थित गांव पटपरा के होम स्टे कोर्ट यार्ड हाउस को अवार्ड मिला है। और प्रदेश को स्वच्छ पर्यटन स्थान western region Ujjain incredible India bed and breakfast establishment approved by state government category में पहली बार अवार्ड मिले हैं। बेस्ट वाइल्ड लाइफ गाइड के लिए लगातार चौथी बार मध्य प्रदेश के गाइड सम्मानित हुए हैं इसके लिए। चलिए अगली खबर की तरफ चलते हैं। ये 27 सितंबर 2022 को मुख्यमंत्री शिवराज सिंह चौहान की अध्यक्षता में हुई मंत्रिपरिषद की बैठक में मंत्रिपरिषद द्वारा जल जीवन मिशन के क्रियान्वयन के लिए सत्रह हजार नौ सौ इकहत्तर करोड़ पंचानवे लाख रुपए लागत की प्रस्तावित तेईस नवीन समूह जल प्रदाय योजनाओं और एक पुनरीक्षित समूह जल प्रदाय योजना की प्रशासकीय स्वीकृति का अनुमोदन किया गया है। और मंत्रिपरिषद ने आप देखेंगे टेन इंटू दस इंटू आप देखें चालीस ten into forty megawatt Maheshwar जल विद्युत परियोजना जिला खरगोन के संबंध में समन्वय में मुख्यमंत्री से प्राप्त निर्णयों का अनुसमर्थन किया है। महेश्वर जल विद्युत परियोजना से विद्युत क्रय हेतु तत्कालीन मध्य प्रदेश विद्युत मंडल वर्तमान में एमपी पीएमसीएल द्वारा क्रमशः ग्यारह नवंबर उन्नीस सौ चौरानवे एवं सत्ताईस मई उन्नीस सौ छियानवे को messrs Shri Maheshwar hydel power corporation limited के साथ निष्पादित विद्युत क्रय अनुबंध और इस अनुबंध के संशोधन को निरस्त किए जाने का निर्णय किया गया है।
और मे, messrs S M H P C L और विद्युत मंडल वर्तमान में M P P M C L के मध्य परियोजना के पुनर्वास और पुनर्स्थापना कार्यों के संबंध में 24 फरवरी उन्नीस सौ संतानवे को निष्पादित अनुबंध को निरस्त किया गया है। और messrs S M H P C L द्वारा महेश्वर परियोजना के वित्त पोषण हेतु जारी किए गए 400 करोड़ रुपए के ओ एफ सी डी हेतु पी एफ सी द्वारा की गई गारंटी के परिप्रेक्ष्य में अमेंडमेंट एंड रेस्टिडेट एग्रीमेंट के प्रावधानों के अनुसार राज्य शासन द्वारा पी एफ सी के पक्ष में दी गई काउंटर गारंटी को निरस्त किया गया है। और P P F C messrs M S M H P C L इत्यादि के साथ 16 सितंबर 2005 को निष्पादित अमेंडमेंट एंड रेस्ट्रिक्टेड एग्रीमेंट को messrs M S M H P C L द्वारा किए गए डिफॉल्ट के दृष्टिगत निरस्त किया गया है। और messrs S M H P C L के साथ 27 मई दो उन्नीस सौ छियानवे को निष्पादित इम्प्लीमेंटेशन एग्रीमेंट और उसके विद्युत देयकों का भुगतान सुनिश्चित करने हेतु राज्य शासन द्वारा प्रदान की गई गारंटी को निरस्त किया गया है। महेश्वर परियोजना के क्रियान्वयन में आ रही कठिनाइयों के निराकरण हेतु गठित टास्क फोर्स के अध्यक्ष द्वारा परियोजना के निराकरण हेतु सुझाए गए द्वितीय विकल्प यथा प्रकरण का निराकरण पी एफ सी द्वारा एन सी एल टी में प्रस्तुत की गई आई बी सी पिटीशन में होने होने दिया जाए को स्वीकार किए जाने का निर्णय लिया गया है। और मंत्रिपरिषद ने मुख्यमंत्री उद्यम क्रांति योजना को और अधिक प्रभावी और व्यापक बनाने न्यूनतम परियोजना सीमा को एक लाख से कम कर पचास हजार रुपये किए जाने का निर्णय लिया है। तो ये भी देखने को मिलेगा। योजना में अब हितग्राही को ब्याज अनुदान वार्षिक के स्थान पर त्रिमासिक आधार पर भुगतान किया जाएगा और विनिर्माण इकाई में 50 लाख रुपए से अधिक होने अथवा सेवा खुदरा व्यवसाय इकाई 25 लाख रुपए से अधिक होने पर भी ये, भी योजना में परियोजना स्वीकार की जाएगी। और जिसमें बैंक द्वारा प्रकरण स्वीकृति की दशा में हितग्राही को तीन प्रतिशत ब्याज अनुदान का लाभ अधिकतम 50 लाख अथवा 25 लाख रुपए तक की ऋण की राशि पर ही प्राप्त हो और ऋण गारंटी शुल्क की प्रतिपूर्ति भी यथानुपात आधार पर हो। बैंक द्वारा दिया गया पूरा ऋण को कोलेटरल फ्री होना चाहिए। मुख्यमंत्री उद्यम क्रांति योजना में अर्हता और वित्तीय सहायता के लिए आयु सीमा मूलतः 18 से 40 वर्ष रखी गई, जिसको जिसको संशोधित कर अब 18 वर्ष से 45 वर्ष करने के आदेश का अनुमोदन की, किया गया है। तो ये भी देखेंगे आप लोग। अगली खबर है आप देखेंगे 28 सितंबर 2022 को इंदौर में आयोजित राष्ट्रीय लता मंगेशकर अलंकरण समारोह में तीन विभूतियों को 2012, 2019, 2020, 2021 के लिए राष्ट्रीय लता मंगेशकर सम्मान प्रदान किया गया है। और अलंकरण समारोह में लता मंगेशकर सम्मान वर्ष 2019 का पास गायिका के लिए शैलेंद्र सिंह, वर्ष 2020 के संगीत निर्देशन के लिए आनंद मिलिंद, वर्ष 2021 का पास गायन के लिए कुमार सानू को दिया गया है। मुख्यमंत्री शिवराज सिंह चौहान ने इस अलंकरण समारोह को वर्चुअली संबोधित करते हुए कहा है, इंदौर में भारत रत्न लता मंगेशकर की प्रतिमा स्थापित की जाएगी। और मुख्यमंत्री ने कहा है कि लता जी के गीत और स्मृतियों का संग्रहण करने के लिए एक संग्रहालय का निर्माण किया जाए और उनके नाम से संगीत अकादमी और संगीत महाविद्यालय भी प्रारंभ किया जाए। और पर्यटन संस्कृति मंत्री उषा ठाकुर ने कहा है कि मुख्यमंत्री शिवराज सिंह चौहान की मंशा अनुरूप इंदौर के संगीत महाविद्यालय को सामग्री स्वर सम्राज्ञी लता मंगेशकर जी के नाम पर किया जा रहा है। यह अब यह विद्यालय लता मंगेशकर संगीत महाविद्यालय के नाम से जाना जाएगा, इसे आप लोग जानेंगे। अगली खबर आप देखेंगे, अट्ठाईस सितंबर 2022 को मध्य प्रदेश के ऊर्जा मंत्री प्रद्युम्न सिंह तोमर ने बताया कि मध्य प्रदेश पावर ट्रांसमिशन कंपनी ने भोपाल की अरेरा कॉलोनी में प्रदेश का दूसरा और भोपाल का पहला GIS gas insulated switch gear sub station अति उच्च दाब सब स्टेशन को ऊर्जीकृत किया गया है। और Madhya Pradesh power transmission company ने नवाचार करते हुए भोपाल के पारेषण नेटवर्क को मजबूती और विश्वसनीयता प्रदान करने के लिए इस अति उच्च वायु दाब सब स्टेशन का निर्माण किया है। और करीब 38 करोड़ रुपए की अनुमानित लागत से भोपाल की घनी आबादी स्थित ई एट अरेरा कॉलोनी में 50 एम वी ए क्षमता के साथ इस सब स्टेशन को ऊर्जीकृत किया गया है। और ऊर्जा मंत्री ने तोमर ने कहा है कि इस सब स्टेशन के प्रारंभ हो जाने से मध्य प्रदेश भोपाल स्थित क्षेत्र में विद्युत पारेषण व्यवस्था को मजबूती मिलने के साथ भोपाल को अति उच्च दाब सब स्टेशन का एक और विकल्प उपलब्ध होगा। और भोपाल शहर में आप देखें मध्य प्रदेश पावर ट्रांसमिशन कंपनी का यह ग्यारहवां अति उच्च दाब सब स्टेशन है जो क्रियाशील है। मध्य प्रदेश पावर ट्रांसमिशन कंपनी के प्रबंध संचालक इंजीनियर सुनील तिवारी ने बताया कि भोपाल जैसी घनी आबादी में परंपरागत सब स्टेशन और लाइनों के निर्माण के लिए पर्याप्त भूमि की उपलब्धता न होने के कारण Madhya Pradesh power transmission company ने भोपाल में G I G I S sub station gas insulated switch gear sub station तैयार करने का निर्णय लिया। और G I S sub station gas insulated switch gear sub station के निर्माण में परंपरागत एयर इंसुलेटेड सब स्टेशनों के मुकाबले कम भूमि की जरूरत पड़ती है और इस तकनीक से सब स्टेशन के निर्माण का बजट परंपरागत सब स्टेशन की तुलना में लगभग ढाई गुना अधिक रहता है। और गैस इंसुलेटेड चैम्बर में रहने के कारण इस सब स्टेशनों के उपकरणों में कमी खराब कम खराबी आती है और इन्हें बोलचाल की भाषा में मेंटेनेंस फ्री सब स्टेशन भी कहा जाता है। ठीक है, अगली खबर की तरफ चलते हैं। ये उनतीस सितंबर 2022 को मुख्यमंत्री शिवराज सिंह चौहान ने सीहोर जिले की बुदनी विकासखंड की ग्राम पंचायत तालपुरा में मुख्यमंत्री जन सेवा अभियान के शिविर में मुख्यमंत्री डेयरी प्लस योजना का शुभारंभ किया है। और याद रहे, डेयरी व्यवसाय में से प्रदेश के किसानों की आय में वृद्धि करने और वे पशुपालन कर अधिक से अधिक आय अर्जित कर सकें, इसके लिए मुख्यमंत्री डेयरी प्लस योजना का शुभारंभ किया गया है। पहले जो प्रोजेक्ट के तौर पर योजना प्रदेश के तीन जिलों सीहोर, विदिशा, रायसेन में शुरू की गई है। पहले ही पशुपालन का कार्य कर रहे पशुपालकों को मुख्यमंत्री डेयरी प्लस योजना में दो मुर्रा भैंसें उपलब्ध कराई जा रही हैं। इसकी दुग्ध उत्पादन क्षमता 10 लीटर प्रतिदिन होती है। मुर्रा भैंसों की लागत दो लाख पचास हजार रुपये होगी। योजना में अनुसूचित जाति जनजाति के पशुपालकों को राज्य सरकार द्वारा पचहत्तर प्रतिशत अनुदान और पिछड़ा वर्ग और सामान्य श्रेणी के पशुपालकों को पचास प्रतिशत का अनुदान दिया जाएगा। और इस प्रकार अनुसूचित जाति और जनजाति के पशुपालकों को अंशदान के रूप में बासठ हजार पाँच सौ रुपये और पिछड़ा वर्ग और सामान्य श्रेणी वालों को एक लाख पचास हजार रुपये जमा करने होंगे। इसमें पशुपालकों के आने जाने और व्यय और बीमा आदि राशि भी शामिल रहेगी आपकी। तो अच्छी पहल है, क्या है खराब कब है।
29 सितंबर 2022 को मुख्यमंत्री मध्य प्रदेश के राजस्व परिवहन मंत्री गोविंद सिंह राजपूत ने बताया कि राजस्व विभाग की सहायता से किसानों को ऋण प्रदान करने के उद्देश्य से बनाए गए किसान क्रेडिट कार्ड के एंड टू एंड कंप्यूटरीकृत की पद्धति लागू की गई है और पद्धति के कंप्यूटरीकरण से केसीसी ऋण देने की प्रक्रिया को डिजिटल बनाया जाए, जो अधिक सुगम और किसानों के अनुकूल होगी। और मंत्री गोविंद सिंह ने बताया कि हरदा जिले को पायलट प्रोजेक्ट के रूप में चुना गया है। पायलट प्रोजेक्ट के परिणामों और अनुभव के आधार पर इसे प्रदेश के अन्य जिलों में भी लागू किए जाने का पर विचार किया जा रहा है। उन्होंने बताया कि इस पद्धति के लागू होने से किसानों, किसान को क्रेडिट कार्ड पर ऋण लेने के लिए बैंक खाता शाखा में जाने और किसी प्रकार के दस्तावेज को जमा करने की जरूरत नहीं होगी। आवेदन ऑनलाइन ऐप से किए जा सकेंगे। साथ ही कृषि भूमि का सत्यापन भी ऑनलाइन हो सक जाता है। प्रकरण का अनुमोदन और संवितरण प्रक्रिया कुछ ही घंटों में पूरी होने से किसान तुरंत लोन प्राप्त कर सकते हैं, तो आसानी से ऋण भी मिलेगा। इकतीस सितंबर 2022 को राष्ट्रपति द्रौपदी मुर्मू ने द्रौपदी मुर्मू ने दिल्ली के विज्ञान भवन में अड़सठवें राष्ट्रीय फिल्म पुरस्कार समारोह में मध्य प्रदेश को दो राष्ट्रीय फिल्म पुरस्कार से सम्मानित किया है। मध्य प्रदेश की पर्यटन, संस्कृति, धार्मिक न्यास एवं धर्मस्व मंत्री ऊर्जा ठाकुर ने उषा उषा ठाकुर ने most friend most film friendly state और प्रमुख सचिव पर्यटन संस्कृति शिवशेखर शुक्ला ने नॉन फीचर फिल्म में बेस्ट एथनोग्राफिक फिल्म श्रेणी में मांडल मांदल के बोल के लिए रजत कमल पुरस्कार और प्रमाण पत्र प्राप्त किया है। साथ ही फिल्म मांदल के बोल के निर्देशन राजेंद्र जांगले को भी रजत कमल पुरस्कार से सम्मानित किया गया है। मांदल के बोल को नॉन फीचर फिल्म में बेस्ट एथनोग्राफिक फिल्म श्रेणी में राष्ट्रीय फिल्म पुरस्कार मिला है। यह फिल्म मध्य प्रदेश में बैगा जनजाति के जीवन और ग्रामीण परिवेश को प्रदर्शित करती है। मध्य प्रदेश ट्राइबल म्यूजियम द्वारा निर्मित राजेंद्र जांगले द्वारा निर्देशित 27 मिनट की फिल्म में कमेंट्री और संगीत है। फिल्म के दृश्यों के साथ सुम सुमधुर संगीत फिल्मों को बहुत खास बनाता है। और केंद्रीय सूचना प्रसारण मंत्रालय ने 22 जुलाई 2022 को राष्ट्रीय फिल्म पुरस्कारों की घोषणा की थी। और आप देखते हैं कि प्रमुख सचिव शिवशेखर शुक्ला ने कहा है कि प्रदेश की फिल्म नीति में फिल्मकारों को अनुदान, लोक सेवा गारंटी में समय सीमा में अनुमति प्रदान और सिंगल विंडो सिस्टम आदि आकर्षण पहलुओं को शामिल किया गया है। मध्य प्रदेश अपने नैसर्गिक सौंदर्य और आकर्षक लोकेशन से फिल्मकारों को अनायास ही अपनी ओर आकर्षित करता है। और most friend most film friendly state award पाने वाले मध्य प्रदेश में अब तक 350 से ज़्यादा फिल्में, सीरियल, वेब वेब सीरीज सहित अन्य परियोजनाओं की शूटिंग हो चुकी है। वर्तमान में सात फिल्में प्रोजेक्ट पिंच तिवारी और चंदेरी हैंडलूम, द वो मैन वो when when motifs Mahal, the master squad, Kartam Bhoktam Parakram की शूटिंग चल रही है। और याद रहे, मध्य प्रदेश देश का एकमात्र राज्य है जिसमें परियोजनाओं की अनुमति को लोक सेवा गारंटी अधिनियम में शामिल किया गया है। अधिनियम में पंद्रह कामकाजी दिवसों में फिल्म शूटिंग की अनुमति का प्रावधान है। साथ ही यह पहला ऐसा राज्य है जिसमें फिल्म नीति में देश दिए जाने वाली अनुदान में web series, OTT, original content, TV serial और डॉक्यूमेंट्री को शामिल किया गया है। और प्रदेश में सभी फिल्मांकन अनुमतियों के लिए सिंगल विंडो क्लियरेंस की सुविधा उपलब्ध है। फिल्म पर्यटन नीति को जिला स्तर पर क्रियान्वित करने के लिए प्रत्येक जिले में एडीएम स्तर के अधिकारी को फिल्मांकन अनुमति हेतु नोडल अधिकारी की नियुक्त किया गया है। मध्य प्रदेश को थिएटर हब भी कहा जाता है। यहाँ वरिष्ठ और कनिष्ठ दोनों ही कलाकारों की उपलब्धता है। फिल्म नीति के अंतर्गत राज्यों के स्थानीय कलाकारों के लिए अतिरिक्त वित्तीय अनुदान सहित फिल्म क्रू का पर्यटन विभाग के होटल रिसोर्ट में ठहरने पर छूट का प्रावधान है। साथ ही राज्य में फिल्म उद्योग के विकास के लिए फिल्म सिटी, फिल्म स्टूडियो, कौशल विकास केंद्र आदि स्थापित करने और निजी निवेश को प्रोत्साहन और आरक्षित भूमि इत्यादि का प्रावधान भी है। और इस तरह से आप देखेंगे कि आपके सितंबर महीने की जो भी घटनाएं रही हैं उनके बारे में एक ओवरव्यू ले लिया हम लोगों ने। अगली क्लास में हम लोग अक्टूबर 2022 में मध्य प्रदेश की जो घटनाएं हैं उनका भी एक ओवरव्यू ले लेंगे। आपका कोई सवाल हो मेरे लिए, सवाल हो तो आप लोग पूछ सकते हैं। आप लोग पढ़ते रहिए, एंजॉय करते रहिए। मेरी शुभकामनाएं आप लोगों के साथ हैं।